मुझे कई बार ये लोग चुनौती कहते हैं कि तुम अतीत जीवी हो क्या, तुम अतीत में अटक गए हो, तुम इतिहास पर ही काम करते हो। तो मैंने कहा कि मैं हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आया ही इसलिए था कि मुझे वो कहानियाँ कहनी है जो आपके चेतना का, आपके कॉन्शियसनेस का हिस्सा नहीं है।
नहीं है।
मैं संस्कृत साहित्य से कहानियाँ कहना चाहता हूँ, मैं पुराणों से कहानियाँ कहना चाहता हूँ, मैं अतीत से कहानियाँ कहना चाहता हूँ और मैं उस संसार का सृजन करना चाहता हूँ जिस संसार को आपने देखा नहीं है। जब मैं मौर्य काल का सृजन करता हूँ तो आपने उस काल को देखा नहीं है।
देखा नहीं है, देखा नहीं, सैडली
जब हाँ, जब मैं महाभारत या रामायण के काल का सृजन करता हूँ या दूसरे लोग करते हैं तो आपने उस काल को देखा नहीं है।
देखा नहीं।
और ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ ग्रंथों के आधार पर कर रहा हूँ।
तो चलिए एक बार फिर मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूं अपना एक और मेहमान को लेकर, अपने एक और एपिसोड को लेकर, जिसका नाम है मुकेश खन्ना शो। आज मैं जिनको मिलाने वाला हूं, मैं जानता हूं आपने नाम तो पढ़ लिया होता है, मैं बताना चाहता हूं कि ये एक हमारा एक इंटेलेक्चुअल एपिसोड होगा, आध्यात्मिक एपिसोड होगा। हमने इस पे बहुत सी बातें से मुझे जाननी है। ये वो डायरेक्टर हैं जिन्होंने चाणक्य बनाया है, चाणक्य बने हैं। ये वो डायरेक्टर है जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान जैसे कैरेक्टर पर फिल्म बनाई है। ये वो डायरेक्टर हैं जिन्होंने बहुत कुछ आध्यात्मिक हमारे वेद पुराणों के ऊपर बनाया है। मैं जानना चाहूँगा इनका कारण क्या है, क्यों ऐसा बना, क्यों वैसा नहीं बना, क्यों आपने इसमें ऐसा किया। मेरे पास भी मन में बहुत सारे प्रश्न है और मैंने इनको बुलाया था और मैं जानना चाहता था। ये बहुत स्वेच्छा से मान गए, हाँ मुकेश मैं आऊँगा। तो कहिए तो मैं आपको इनके अभी दर्शन करा देता हूँ, इनसे मुलाकात करवा देता हूँ। तो चलिए मिलते हैं श्री Chandraprakash Dwivedi जी से।
प्रणाम। मुकेश जी का कार्यालय यही है? उस मुकेश जी।
आइए, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में।
यस, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
मैं तो चाहता था कि आपको किसी दिन सड़क पे पकड़ूं या कहीं भी पकड़ूं या किसी शो में पकड़ूं, बहुत से प्रश्न दिमाग में थे। मैं चाहता था कि मैं जवाब ज़रूर लूँगा। जैसे मैंने एक बार आपको चाणक्य के सेट पे जवाब, तो बहुत से सवाल है मन में।
जी, जी।
आप आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने फटाक से हाँ बोल दिया। तो आइए बैठ के बहुत सारी बातें करते हैं, आइए बैठ जाते हैं। द्विवेदी जी, Chandraprakash Dwivedi जी, आपके नाम से लोगों के मन में एक तरह की आदर का एक फीलिंग आती है कि Chandraprakash Dwivedi जी तो ऐसे हैं, ऐसे हैं, सामने आएंगे तो ऐसे हैं, ऐसे होता है, ये होता है। You have gained a reputation of being a आध्यात्मिक person because you made a serial called Chanakya, जिसके ऊपर मुझे भी ऑब्जेक्शन था। मैं आपके सेट पे आया था, मैंने कहा, मैंने कहा चंद्रप्रकाश जी इतनी क्लिष्ट हिंदी क्यों, कहाँ था वो? बोला तक्षशिला में।
हम्म।
तक्षशिला में कहाँ पर? तक्षशिला की वीथियों में। मैंने कहा, मैं हिल गया था।
वीथिया।
मैंने कहा वीथियों गलियों होगा। तो मैंने आपको डायरेक्ट क्वेश्चन किया था उस वक्त, सेट पे वॉक करके आ रहे थे। मैंने कहा सर मेरे जैसा आदमी भी एक सेकंड के लिए हिल गया। तो आपने अच्छा जवाब दिया था, बोला मुकेश किसी न किसी को तो शुरुआत करनी होगी। तो आप क्या चाहते थे कि हिंदी को प्रोपोगेट करना चाहिए, हिंदी है हमारी हिंदी को,
मुकेश जी, आपको जान के हैरानी होगी कि उत्तर प्रदेश सरकार ने मुझे हिंदी की सेवा के लिए पुरस्कार दिया।
हिंदी सेवा के लिए। वेरी गुड,
और मुझे भी आश्चर्य इसलिए हुआ था कि हिंदी की सेवा कैसे की मैंने? टेलीविज़न के माध्यम से हिंदी का प्रचार,
वही चाणक्य से।
चाणक्य। और मज़ेदार बात यह है कि मेरे साथ जिनको हिंदी की सेवा के लिए पुरस्कार दिया, उनको न सिर्फ भारत बल्कि पूरा विश्व जानता है। उनका नाम है स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी।
अरे बाप, उनके साथ आपको दिया?
हाँ, अटल बिहारी वाजपेयी जी को दिया गया था यूनाइटेड नेशन में हिंदी में भाषण देने के लिए और मुझे टेलीविज़न में हिंदी का प्रयोग करने के लिए।
हाँ, उन्होंने हिंदी में भाषण दिया।
तो मेरे लिए आश्चर्य की बात थी कि मैं तो ऐसे ही हिंदी बोलता हूँ।
हम्म, हम तो हिंदी बोलते हैं हमेशा।
मेरी मातृभाषा हिंदी है।
हम्म,
मेरे पिताजी संस्कृत के प्राध्यापक थे।
हाँ, मैं सुना है।
मेरे बड़े भाई साहब हिंदी में पढ़े। तो मैंने जो सबसे पहला नाटक पढ़ा था वो चंद्रगुप्त पढ़ा था जयशंकर प्रसाद का।
चंद्रगुप्त मौर्य, जयशंकर।
उसकी भाषा यही थी।
हम्म,
पंत प्रसाद और निराला, चूँकि मेरे बड़े भाई साहब एमए का अध्ययन कर रहे थे हिंदी में, तो कविताओं से जो मेरा पाला पड़ा वो भी पंत प्रसाद और निराला से।
हाँ, वो भी बड़े बड़े हाई क्वालिटी के।
सब बहुत बड़े लेखक। हिमगिरि के उत्तुंग शिखर से बैठ शिला की शीतल छा, एक पुरुष भीगे नयनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह।
हाँ, ओ, इतनी हाई भाई हिंदी
तो ये भाषा हाँ मुझे मुझे बहुत अच्छी लगी और मैंने कभी इसके लिए प्रयत्न नहीं किया। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि क्या मैंने प्रयत्न करके किया?
सीखा होगा आपने, कुछ नहीं, आपको अच्छा लगा, आप, आप ग्रास्प करते गए।
प्रयत्न नहीं किया। आ, शायद कुछ उसका कारण मेरे पिता की अपनी शिक्षा दीक्षा रही होगी।
हम्म,
वो राजस्थान से बनारस गए, उनकी पढ़ाई बनारस में हुई है।
ओके,
मैं उनका पूरा इतिहास नहीं जानता, पर मुझे जो पता चला कि 1936 में उन्होंने अपना संस्कृत व्याकरण के साथ आचार्य कर लिया था वहाँ से।
व्याकरण पूरा।
हाँ, तो वो भी पाणिनीय व्याकरण। और मुझे याद है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जब जब व्याकरण के किसी आचार्य की नियुक्ति होती थी तो मेरे पिताजी को बुलाया जाता था।
पाणिनि का बुलाया जाता
बहुत सारे विद्वान हैं भारत में, एक विद्वानों में वो भी थे जिनका पाणिनीय व्याकरण पर अधिकार था।
अधिकार।
तो कई बार मैं कहता हूँ कि हिंदी अ, मेरे रक्त में है, ये मुझे मेरे परिवार से मिली और दूसरा मुझ पर मेरे गुरुजनों का बहुत बड़ा आशीर्वाद रहा।
हाँ, वही होती है तभी।
मुझे जो गुरुजन मिले वे भी बहुत अच्छी हिंदी बोलते थे।
हम्म,
अ, मुझे जिनका आज भी स्मरण है, स्वर्गीय आई बी सिंह, इंद्र बहादुर सिंह,
इंद्र बहादुर सिंह,
ये मेरे विद्यालय के आचार्य थे। उनके पहले मुझे याद है राममूर्ति यादव, जिनसे हिंदी का संस्कार मुझे मिला।
हम्म,
तो कई बार मैं समझता हूँ कि मेरी शिक्षा दीक्षा में मेरे गुरुजनों का बहुत बड़ा हाथ, और मैं बड़ा भाग्यशाली रहा कि मुझे हिंदी और इतिहास दोनों के बहुत अच्छे शिक्षक मिले।
हम्म, हम्म, होता यही फायदा है, मिलते हैं शिक्षक तो ही सही।
मुझे याद है देवनाथ पांडे नाम के एक इतिहास के शिक्षक थे, और जब वो इतिहास तो इतिहास तो बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, लेकिन जिस तरह से वो पढ़ाते थे ऐसा लगता था कि युद्ध का दृश्य आपकी आंखों के सामने हो रहा है।
हम्म, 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 आप सामने देख रहे हैं,
और वो ऐसे पढ़ाते थे कि तलवारें चमकने लगी, त, तलवारों की टकराहट से जो खनखनाहट हुई, और मुझे लगता है वहीं से मेरा जो फिल्म का लेखक था वहीं से जागृत होना शुरू हुआ।
खनखनाहट हो रही अंदर, आपको वो फैसिनेट हुआ हो गए वर्ड्स फैसिनेट। लेकिन और कोई लैंग्वेज बताओ जो पूरी की पूरी जोड़ सकती है। फिल्मों ने बहुत माध्यम में बहुत कुछ किया है, साहित्य से ज़्यादा फिल्मों ने हिंदी को पॉपुलर किया। इतना सब होने के बाद में भी एक बड़ा राजनीति राजनेता या इंडस्ट्रियलिस्ट है, ऑक्सफोर्ड में पढ़ाने को भेजते हैं। हिंदी के, हिंदी बोलने का मतलब गंवार। ये ये गलत बात है। आप लोगों को हिंदी को इतना पुश करना चाहिए क्योंकि that is English is बाहर की भाषा। हम क्यों नहीं समझते कि हिंदी हमको, हमारे पास इंग्लिश थोपी गई।
मुकेश जी, आप मेरी बात से सहमत होंगे या यूँ कह लें कि मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
हाँ।
एक समय ऐसा और निकट अतीत में ऐसा समय आ गया था कि हिंदी बोलने वाला यानी दूध बेचने वाला, हिंदी बोलने वाला यानी सब्जी बेचने वाला, और हिंदी पाठशालाओं में वो ही अपने बच्चों को भेजते हैं जो अपने बच्चों को अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में नहीं भेज पाते।
हाँ, दूध भैया, दूध का भैया। नहीं नहीं भेज।
और ये दुख के साथ मैं कहता हूँ कि एक समय ऐसा आ गया था कि यदि आप हिंदी विद्यालय में जा रहे हैं तो लोग समझते हैं आप सब्जी बेचने वाले के परिवार से होंगे या बहुत ही गरीब परिवार से होंगे।
सो बैड।
लेकिन लेकिन मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि ये स्थिति 2014 के बाद बदली।
दिए मोदी जी के आने पर।
इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैं उन सम्मेलनों में जाता रहा हूँ जिसकी अध्यक्षता हमारे गृह मंत्री श्री अमित भाई शाह करते हैं।
हम्म।
अमित भाई शाह और उससे ज़्यादा हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का ये आग्रह रहा कि हम अपनी मातृभाषा में, हर विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में क्यों नहीं पढ़ता। ये आग्रह तो वर्षों से चल रहा है, लेकिन जो सबसे बड़ा परिवर्तन आया कि पहली बार एक ऐसी सरकार आई जिसने ये कहा कि हायर एजुकेशन, हायर एजुकेशन में भी मेडिकल एजुकेशन और इंजीनियरिंग ये व्यक्ति अपनी मातृभाषा में करे।
हम्म। यस, हिंदी में पढ़, कितना फर्क पड़ जाएगा।
और इसलिए आपको जानकर खुशी होगी कि इस वर्ष से 2023 से मध्य प्रदेश सरकार ने मेडिकल एजुकेशन हिंदी में कर दिया।
हम्म। वाह क्या बात।
पहले वर्ष की जो भी पुस्तकें हैं, पाठ्यक्रम की पुस्तकें हैं, वो अब आपको हिंदी में उपलब्ध हैं। उसी के साथ माननीय गृह मंत्री श्री अमित भाई शाह ने इसकी घोषणा भी कर दी है कि दक्षिण भारत के विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में, तेलुगु में, तमिल में वो मेडिकल का अभ्यास, हाँ, वो ऑप्शन आपके पास रहेगा।
हम्म हम्म। हाँ, तमिल, तेलुगु, मलयालम में करें, हाँ, बट इंग्लिश में नहीं, इंग्लिश में
और मैं हमेशा से मानता रहा हूँ कि शब्दावली के विकास में समय लग सकता है, लेकिन एक व्यक्ति जब सोच रहा है, यदि उसे कहना है, तो यदि परीक्षा में वो हिंदी में भी बोलता है तो उसे छोटा न समझा जाए।
नहीं समझा जाए,
सबसे बड़ी बात हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री और गृह मंत्री और शिक्षा मंत्रालय ने जो किया है, वो हिंदी के प्रति एक व्यक्ति की जो आत्महीनता की ग्रंथि थी उसको तोड़ दिया।
उसको तोड़ा है, मतलब
उसका एक कारण हमारे प्रधानमंत्री विश्व के जिस भी मंच पर जाते हैं वहाँ हिंदी में बोलते हैं।
हिंदी में बोलते हैं, यस।
आपने देखा होगा जी ट्वेंटी में भी या जब भी वो भारत के बाहर गए हैं, दुभाषिया साथ में रहता है और वो हिंदी में बोलते हैं।
जी ट्वेंटी में भी, या यूएनओ में सब हिंदी बोलते हैं।
उन्होंने हिंदी का सम्मान किया।
हम्म।
उससे अब लोगों को लग रहा है कि हिंदी के प्रति जो उनकी, हम लोगों की आत्महीनता की जो ग्रंथि थी या जो बोध था, मुझे लगता है आने वाले दस सालों में आप इसको बिल्कुल बदला हुआ देखेंगे।
Sir I hope I hope it happens बहुत ज़रूरी बात है। मैंने एक बार कहीं वीडियो में कह दिया था, मैंने कहा देखिए हमारे यहाँ पर एक लैंग्वेज क्यों नहीं है, एक गांव का किसी जगह एप्लीकेशन करने के लिए बेचारे ये लोग हिचकते रहते हैं और बाबू लोगों के बच्चे आगे बढ़ जाते हैं, विच इज़ शेमफुल.
मैं एक मज़ेदार बात बताता हूँ। अटल जी के साथ ही
हम्म।
ये वाकया हुआ था कि अटल जी ने हमेशा इस बात को कहा कि हिंदी भाषा का आग्रह यानी अंग्रेजी का विरोध नहीं, विरोध नहीं, हिंदी हमारी मातृभाषा है, हिंदी माँ है तो अंग्रेजी माँ सी है।
रोज नहीं है, करेक्ट। <laughs> मासी है, उनकी बहन हो गई।
जैसे एक माँ होती है और एक मासी होती है, वो एक मासी है।
हाँ।
तो जो अंग्रेजी भाषा में आप व्यवहार करना चाहते हैं तो करें, उस पर आपत्ति नहीं है, लेकिन हिंदी की कीमत पर ना करें।
हम्म। मासी को माँ मत बना दें।
हाँ, मासी को माँ मत बनाइए। दूसरा, हिंदी की शब्दावली, हिंदी का शब्दकोश जो है उसमें तीन लाख के आसपास शब्द हैं।
रियली
और अंग्रेजी का जो शब्दकोश है वो दस हजार शब्दों तक सीमित
सर, आंटी बोलते हैं, अंकल बोलते हैं ना, चाचा, फूफा, मामा, काका, हमारे में वहाँ कुछ नहीं।
है। और इसमें मैं भारत की जो प्रादेशिक भाषाएं, जिनको मैं भारत की राष्ट्रीय भाषाएं कहता हूँ, उनके शब्दकोश को मैं ले ही नहीं रहा हूँ।
हाँ।
हिंदी इतनी समर्थ भाषा है।
हम्म।
दूसरी बात मैं हमेशा कहता हूँ कि हिंदी के लोप होने से सिर्फ एक भाषा नहीं जा रही है, उस भाषा के साथ जो संस्कृति है, जो संस्कार है, जो बिंब है, इमेजेस हैं। जैसे एक छोटा सा मैं आपको उदाहरण दूंगा कि आज यदि हम किसी विद्यार्थी या किसी बालक से कहें कि रहट शब्द क्या है,
रहट, हम्म।
अ, मैंने बचपन में देखा है, आपने भी बहुत गांव में रहट को देखा होगा, लेकिन आज रहट शब्द का प्रयोग नहीं होता।
हाँ, रहट सुना या समझेगा नहीं कोई।
और उसका मैं सीधा सा उदाहरण देता हूं कि मेरी स्क्रिप्ट से वे सारे शब्द गायब होते जा रहे हैं जो जनसामान्य में नहीं है। तो मैं उस स्तर पर आकर लिखता हूं जो लोगों की समझ में आए।
हम्म।
और अब जो मैं कहने जा रहा हूं आपको आश्चर्य होगा कि बहुत अच्छी हिंदी बोलने वालों का भी शब्दकोश 500 शब्दों से ज़्यादा नहीं है।
हम्म। हम्म। इंग्लिश घुस गई है बीच में, इंग्लिश डाल देते हैं बीच।
इत, हर भाषा। इसलिए मैं कई बार जब मैं छोटा था तो मैं ज्ञानदीप नाम का एक मराठी का कार्यक्रम देखता था और मुझे हैरानी होती थी कि ज्ञानदीप में कार्य करने वाले, काम करने वाले जितने कलाकार थे, आप यदि मराठी सीरीज़ देखें तो आपको अभी भी आश्चर्य होगा कि जब मराठी के कार्यक्रम आते हैं, मराठी के धारावाहिक आते हैं, तो उसमें अंग्रेजी का बहुत प्रयोग नहीं होता।
हम्म। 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 नहीं होता,
वही आप गुजराती भाषा में देखें तो प्रादेशिक भाषाओं ने प्रादेशिक भाषाओं ने अपना ये स्वरूप जो है वो बचा कर रखा।
जो हिंदी नहीं।
हम लोगों ने कहीं ना कहीं ये खो दिया है। और मुझे याद है कि बीच में मैं एक चैनल पर काम करता था और इंग्लिश जो न्यूज़ की भाषा थी, जो समाचार की भाषा थी, वो इंग्लिश हो गई कि हम अधिक से अधिक या जो लोगों को बड़ी आसानी से समझ में आए उसमें अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग करेंगे।
हम्म। प्रयोग करते हैं हाँ।
आज प्राइम मिनिस्टर ने अपने भाषण में ये कहा, प्रधानमंत्री की जगह प्राइम मिनिस्टर शब्द आ गया।
हम्म। हाँ।
और कई बार तो ऐसी हास्यास्पद स्थिति होती थी कि एक पंक्ति में तीन अंग्रेजी के शब्द, उसमें है कि का ये हिंदी के शब्द।
तीन अंग्रेज़ी शब्द
उन दिनों मैं एक चैनल का प्रेसिडेंट था और मुझे एक व्यक्ति का पत्र आया, हालाँकि न्यूज़ की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर नहीं थी।
आपके नहीं थे।
और उस पत्र को पढ़ने के बाद वो मैंने पत्र आगे बढ़ाया, क्योंकि उन्होंने लिखा कि डॉक्टर साहब, एक भाषा के व्याकरण को बनते हजारों वर्ष लगते हैं
लगते हूँ।
और एक भाषा को तोड़ते आप लोगों को कोई समय नहीं लगा। आप लोगों ने ये विचार नहीं किया कि इससे भाषा के साथ क्या होने वाला है। और मज़ेदार बात है, उस समय जो भारत में विदेशी न्यूज़ चैनल थे वो सर्वसामान्य हिंदी बोल रहे थे।
हम्म।
आज भी आप दूरदर्शन की हिंदी देखें तो वो एक सम्माननीय हिंदी है।
बीबीसी हिंदी बीबीसी हिंदी। हम्म।
अब मैं वो परिवर्तन देख रहा हूँ, लेकिन अब एक दूसरा झगड़ा शुरू हो रहा है। हिंदी और उर्दू के अंतर संबंध को लेकर लोग विवाद करते हैं।
हाँ अभी उर्दू का ज़्यादा उठ गया।
अब उर्दू के प्रति द्वेष नहीं कहूँगा, दुराव की एक भावना लोगों के मन में आती है और कई बार मैं उसके लिए लड़ा कि हिंदी और उर्दू को अलग भाषा के तौर पर देखने की आवश्यकता नहीं है।
नहीं।
और यदि हम अपने जीवन में, नित्य के जीवन में जितने शब्द प्रयोग करते हैं, आपको जानकर हैरानी होगी कि उसमें हिंदी उर्दू इतनी मिली हुई है कि अब उससे आप उसे निकाल नहीं सकते।
मिली हुई है बहुत मिली मालूम ही नहीं पड़ता। हम्म।
पर खैर, भाषाओं के साथ ये अक्सर होते रहता है और मेरा ये मानना है कि हिंदी ने सबको स्वीकार किया है और हिंदी की इतनी बड़ी जो शब्द संपत्ति है उसका कारण भी ये है कि वो सर्वग्राह्य, सब चीज़ स्वीकार करती है।
हिंदी ने कितने शब्द कहे आपने? तीस लाख?
तीन लाख, तीन लाख शब्द और उसकी तुलना में दस हजार शब्द।
तीन लाख। हम्म।
और इन तीन लाखों में मैं अगर भारत की दूसरी भाषाएं जो हैं, चाहे वो पंजाबी हो, चाहे वो राजस्थानी हो, जैसे कई बार मैं कहता हूँ कि गोस्वामी तुलसीदास रचित रामचरितमानस की एक विशेषता ये भी है कि भारत की कई भाषाओं से उन्होंने राम का यश गाने के लिए शब्दों को उधार लिया।
हम्म। उठाया है? अच्छा।
उन्होंने उसमें राजस्थानी का भी इस्तेमाल किया है। हम जानते हैं अवधि है, जहाँ उनको आवश्यकता पड़ी उन्होंने ब्रज का, और जहाँ उनको आवश्यकता पड़ी उन्होंने शब्दों को तोड़ा मरोड़ा, अपने हथौड़ों से उसको तोड़ा और एक नए शब्द की रचना की।
हम्म।
तो कई बार मुझे लगता है कि हिंदी का प्रवाह ऐसा होना चाहिए। मैं कई बार कहता हूँ कि यदि इसमें इंग्लिश भाषा का प्रयोग आ भी जाता है तो उसे रोकिए मत, भाषा अपना स्वरूप बदलती रहेगी, लेकिन हिंदी को छोड़िए मत, हिंदी को रखिए।
हिंदी को प्रोमिनेंस दीजिए हिंदी
मुकेश जी, मज़ेदार बात यह है कि जो हम मेडिकल में पढ़ते हैं उसमें शब्द इंग्लिश के कम है, लैटिन के ज़्यादा है।
हम्म।
जो टर्मिनोलॉजी है वो लैटिन की टर्मिनोलॉजी।
लैटिन है, यस,
और मज़ेदार बात यह है कि आप फ्रांस चले जाइए, जर्मनी चले जाइए, यूक्रेन चले जाइए, रशिया चले जाइए, विश्व के अलग-अलग देशों में जो मेडिकल की शिक्षा है वो उनकी मातृभाषा में हो रही है, वो उनकी राष्ट्रीय भाषा में हो रही है।
या इंग्लिश है ही नहीं। फ्रांस वाले बोलते नो इंग्लिश, उनको साले को मालूम है, पर आप बात तो English, where is the road, no English, खत्म हो
हम लोगों ने, आप देखिए जब आप जहाज़ में यात्रा करते हैं तो जहाज़ में जैसे एयर होस्टेस आपके सामने आती है, हम न चाहते हुए इंग्लिश बोलने लग जाते हैं।
हम्म, इंग्लिश बोलना पड़ेगा क्योंकि हाँ
जैसे ही हम होटल में जाते हैं वहाँ भी आपके पास ये पर्याय नहीं है, आपके पास ये ऑप्शन नहीं है कि आप अपना नाम हिंदी में लिखें।
हाँ नहीं है। नाइस। काफ़ी हमने थोड़े से एक हिंदी की यात्रा की, अच्छा किया, मुझे भी लगा हिंदी, बिकॉज मैं कभी कभी कोफ्त करता हूँ कि आप हिंदी वालों को छोटा क्यों समझते हो, और ये गलत बात, ये बात भी सच है कि मेरे अंदर भी घुस जाती है हिंदी, क्योंकि इंग्लिश अभी हिंग्लिश हो गई है और हिंदी जो है वो
हिंदी, हिंदी की यात्रा से शुरू किया था। और ये चुनौती सिनेमा के लिए भी है। जैसे मैं अभी भी हिंदी में ही लिखता हूँ, मैं इंग्लिश में लिख सकता हूँ, लेकिन ये मेरा अपना निर्णय है कि मैं हिंदी फिल्म बनाता हूँ।
हम्म, हिंदी होना चाहिए।
मेरे आय का साधन स्रोत सब हिंदी है। मैं अभी भी स्क्रिप्ट्स जो हैं वो हिंदी में ही भेजता हूँ।
लोग रोमन इंग्लिश में भेजते।
लोग रोमन इंग्लिश में भेजते हैं, पर अब ये बड़ी चुनौती बढ़ती जा रही है कि मैं पहली बार हिंदी में लिखता हूँ, लेकिन जिस भी संस्था या जिस भी कंपनी के लिए काम करता हूँ वो उसको इंग्लिश में भी अनुवादित कराती है और रोमन में भी अनुवादित कराती है।
हम्म, रोमन में भी टाइप कर रहा थी।
तो ये कुछ चुनौतियाँ हैं जो मुझे लगता है धीरे-धीरे।
हाँ हाँ, चुनौतियाँ डेफिनेटली हैं। मतलब मेरे को भी जब स्क्रिप्ट में मतलब मेरे को हिंदी में दिया करो यार, वो रोमन में साला पढ़ने में एक शब्द के दो मिनट लगते समझने को कि ये मीनिंग क्या है इसको करने।
मैं एनएफडीसी की स्क्रिप्ट कमेटी पर बहुत थोड़े समय के लिए था, वहाँ से मुझे स्क्रिप्ट पढ़ने आती थी और सब रोमन में आती थी।
हम्म। हम्म,
तो मैंने उनको बड़ी विनम्रता से कहा कि किसी के साथ अन्याय हो सकता है क्योंकि रोमन पढ़ने का मैं आदी नहीं हूँ, और रोमन पढ़ते वक्त मेरे मस्तिष्क में वो बिंब नहीं बनते जो हिंदी के साथ बड़ी सहजता से होते हैं।
जो हिंदी में बन जाते हैं, शब्द ही एक इमेज बना देता,
तो आप मेरे पास यदि हिंदी में लिखी हुई स्क्रिप्ट हो तो भेजें, वरना कृपया मुझे क्षमा करें, मैं नहीं पढ़ना चाहूँगा। कई बार ये हो सकता है कि हमारी अपनी उकताहट से हमारे निर्णय गलत हो सकते हैं।
चेंज गलत हो जाए। मान गए वो?
हाँ, मैंने उसके बाद देखना ही बंद कर दिया कि नहीं, उन्होंने भेजना बंद कर दिया कि उनके पास अक्सर स्क्रिप्ट रोमन में, हाँ, रोमन में ही आती है।
नहीं, आपने बंद किया कि उन्होंने भेजना बंद किया? <laughs> उन्होंने आपकी बात मान के चेंज नहीं किया। <laughs> चलिए चंद्र प्रकाश जी, मैंने आपके लिए मैंने भी कुछ सीबीआई की तरह से कुछ इंक्वायरियां निकाली हैं।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो चलिए चंद्र प्रकाश जी, हम आ, मेरा पहला सवाल जनरल क्वेश्चन होता है कि आप अपने बारे में बताइए हमारे व्यूअर्स को। मतलब मैं जानना चाहता हूं कि आप कहाँ के हैं, आप आपका उद्गम कहाँ से हो? अगर आपको शुद्ध हिंदी चाहिए तो तुम बताइए मुझे।
अ, मेरा उद्गम मुंबई से ही हुआ है, मुंबई के ही हूँ मैं।
अच्छा, मुंबई के हैं, मेरी तरह मैं भी मुंबई कर हूँ।
अ, मेरे माता पिता राजस्थान से हैं।
ओ,
राजस्थान में एक ज़िला है सिरोही, मारवाड़ जिसको कहते हैं, वहाँ से हूँ।
हम्म।
और लेकिन कई बार द्विवेदी नाम होने से लोगों को ये भ्रम होता है कि मैं उत्तर भारत का हूँ।
हाँ, द्विवेदी तो उत्तर भारत का ही हुआ।
मैं राजस्थान से हूँ। क्योंकि मेरे पिता वाराणसी में पढ़े हैं, वहाँ वो दवे से द्विवेदी हो गया।
अच्छा, हाँ, दवे से द्विवेदी हो गए। अच्छा।
और मज़ेदार बात यह है कि स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे से कई बार मेरी मुलाकातें रही हैं।
हम्म,
चाणक्य के कारण में मेरा बड़ा सम्मान करते थे और कुछ मुलाकातों में उन्होंने मुझे ये बताया कि महाराष्ट्र में जब उनके भाषण होते थे तो किस प्रकार की भीड़ आती थी।
हम्म, हम्म।
तो मैं उन्हें कहता था कि साहिब, मैं यहीं पैदा हुआ हूँ, मैंने आपकी उन भीड़ों को देखा है, आपके जादू को देखा है, आपके प्रभाव को देखा है।
अच्छा, आज़ाद मैदान हो, शिवाजी पार्क हो।
शिवसेना का जब प्रचार होता था मुंबई में, जब धनुष बाण का चुनाव चिन्ह था, वो सब मैंने देखा है।
हम्म, हम्म।
तो उनको हैरानी होती थी कि मैं महाराष्ट्रियन हूँ।
हाँ, वो समझते थे कि आप द्विवेदी बस वहीं से आए होंगे, यूपी से आए।
जी, और और एक मज़ेदार बात, मैं आज भी मेरे घर में दो जो अखबार आते हैं उसमें एक अंग्रेजी का आता है, दूसरा मराठी का आता है।
हम्म। बस मराठी का भी जाते हैं।
मराठी का भी।
मैं नवभारत टाइम्स मंगाता हूँ, पर हम
मैं मराठी, गुजराती दोनों भाषाएँ लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, फ्लुएंटली लिख सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ।
अच्छा, आप कम्युनिकेट कर कर सकते, लिख भी सकते।
और ये चुनाव मैंने खुद किया। उसका एक कारण ये था कि जहाँ मैं पहले रहता था वहाँ मेरे पड़ोसी गुजराती अखबार पढ़ते थे, वो हमारे समाज के ही थे, राजस्थान के थे, मारवाड़ के थे, तो उनसे मैं गुजराती अखबार लेकर पढ़ता था।
हम्म, हम्म, हम्म। लिया पड़े, वो सीख हो गई आपकी।
मुंबई ट्रेन में आप जानते हैं कि जहाँ ट्रेन में दो बैठते हैं मुसाफिर, वो एक दूसरे से अखबार लेकर पढ़ते हैं, तो टाइम्स ऑफ इंडिया से लेके इंडियन एक्सप्रेस से लेके सारे अखबार।
पढ़ते हैं। हम्म।
लेकिन जब मैं अब मैं लोखंडवाला में रहता हूँ और आपको पता होगा कि टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ मुंबई मिरर आता था, अब मुंबई मिरर सिर्फ रविवार को आता है।
मुंबई में मेरा आता, बीच में आता। हम्म।
तो ये पर्याय हम लोगों को दिया गया कि मैं कौन सी भाषा का अखबार दूसरा लेना चाहूँगा
हिंदी के अलावा, अंग्रेजी के अलावा।
अंग्रेजी के अलावा।
अच्छा,
तो मैंने मराठी भाषा को चुना।
क्या बात,
मेरी पत्नी अंग्रेजी पढ़ती है, मैं अंग्रेजी भी पढ़ता हूँ और मराठी अखबार भी पढ़ता हूँ।
पूरा समझ लेते हैं।
मैं पूरा समझता हूँ और मराठी अखबार इसलिए पढ़ता हूँ कि जो प्रादेशिक समाचार होते हैं महाराष्ट्र से रिलेटेड और मुंबई से संबंधित, वो मराठी अखबार में ज़्यादा होते हैं।
ज़्यादा होते हैं, लोकल में ज़्यादा होते हैं। पर मराठी अभी भी काम चला हुआ है मेरा। I don't know why, maybe difficult है थोड़ा सा।
उसका कारण यह है कि जब आप मराठी समाज के बीच में रहेंगे थोड़े दिन हो गए तो वही।
हाँ, फिर मैं गुजराती समाज के बीच में रह गया,
हाँ, जैसे मज़ेदार बात यह है कि मैं मारवाड़ी नहीं बोल पाता हूँ, जबकि मैं मुझे जानना चाहिए, मैं राजस्थान का हूँ।
जबकि आपको जानना चाहिए। हम्म,
उसका एक कारण रहा कि हम पांच भाई थे, हम पांचों भाई हिंदी में बोलते थे।
हम्म, हम्म।
माता पिता से कम्युनिकेशन जैसा मेरी पीढ़ी का रहा है बहुत कम रहता था, तो माँ से हम लोग मारवाड़ी में बात करते थे, परंतु माँ जैसे जैसे हम सबकी उम्र बढ़ती गई हम लोग उससे भी हिंदी में बात करने लगे, हिंदी में बात करना।
हम्म। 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 वो भी हिंदी शुरू किया।
और मेरा आसपास का जो परिवार था, जो परिसर था, उसमें अधिकतर उत्तर भारतीय थे। मैं कई बार कहता हूँ कि मैं गोबर के पहाड़ों के बीच में और भैंसों के बीच में बड़ा हुआ, अंधेरी ईस्ट में रहता था, जिनको तबेले वाले कहते हैं वो सब मेरे मित्र, जोगेश्वरी अंधेरी सब, वो सब मेरे मित्र।
तबेल तबेले तबेलों के हाँ। भैया भैया बोलते हैं जिसको।
इस वजह से उत्तर भारत की संस्कृति, सभ्यता, आचार विचार, व्यवहार सबसे मेरा बड़ा अच्छा परिचय रहा। और मैं जब उच्च शिक्षा के लिए भी गया तो मैंने हिंदी कभी नहीं छोड़ी। और मैंने ये भाषाएं, आज भी आपको सुनकर हैरानी होगी कि मैं अक्सर जिन्हें हम डेली सोप कहते हैं या टेलीविज़न के कार्यक्रम नहीं देखता हूँ, और यदि मुझे देखने का चुनाव हो तो मैं मराठी कार्यक्रम देखना ज़्यादा पसंद करता हूँ।
Really? क्या पर एक बात भी आप हम दोनों मिलते हैं, आपने कहा कि आप मारवाड़ी होते होते हो, आपको मारवाड़ी अच्छी नहीं है, आपकी हिंदी अच्छी है। सर मैं पंजाबी हूँ, मेरी मेरी पंजाबी अच्छी नहीं है, मेरी हिंदी अच्छी है।
मैं एक मज़ेदार बात बताता हूँ कि छत्रपति शिवाजी महाराज का चरित्र बाबा साहब पुरंदरे ने मराठी में लिखा, उसका अंग्रेजी अनुवाद भी उपलब्ध है।
हम्म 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 यहाँ लिखा हुआ है। हम्म
अंग्रेजी में भी आप छत्रपति शिवाजी महाराज का चरित्र पढ़ सकते हैं।
वही वाला।
मेरे पास अंग्रेजी और मराठी दोनों संस्करण हैं।
हम्म
मेरी पत्नी ने छत्रपति शिवाजी महाराज का चरित्र जो है वो अंग्रेजी में पढ़ा, पर मैंने छत्रपति शिवाजी महाराज का चरित्र मराठी में पढ़ा।
आप मराठी में पढ़ा। क्या अच्छा है ये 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 खुद की खुद का मेरे ख्याल से एक वो होता है, एक निर्णय होता है जो आपने लिया और अच्छा लगा आपको कि आप महाराष्ट्र के हैं। तो अब आपको मैं एक और इंटरेस्टिंग बात बता दूं, आपने छत्रपति शिवाजी की बात तीन बार बोली, मेरे दिमाग में थोड़ी बैठी, मैं आपको बताऊं आप हैरान होएंगे। बाला साहब ठाकरे की भी बात, महाभारत के आफ्टर सम टाइम मेरे भाई साहब वेद भाई छत्रपति शिवाजी सीरियल बनाने चाहते।
हम्म।
सुरेश वाडकर की आवाज़ में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की म्यूजिक में, उसे दोनों जिंदा थे, गाना रिकॉर्ड हुआ है तीन मिनट चार मिनट। और surprising of the whole thing, I was suppose to play Chhatrapati Shivaji. मैं मान गया, उस वक्त मेरे दाढ़ी का नहीं था कि दाढ़ी नहीं लगानी, पता लगा मैं उधर हूँ अपना मरीन ड्राइव के पास कौन सा बड़ा वहाँ मातृश्री में बोल रहा हूँ, बाला साहब बैठे हुए हैं, पूरा शिवसेना का पूरा का पूरा हुजूम हॉल भरा पड़ा है।
बिरला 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 थिएटर।
और मैंने ऐसे ही आके बोल दिया, मैंने कहा कि आप सब लोगों को बता दूं मेरे शिवसेना भाई कि मैं एक और आत्मा को जीने वाला हूँ, एक और और महान आत्मा को जीने वाला हूँ, जिनका नाम है, मैं मान कि ये पॉइंट इनको थोड़ा सा लगे, छत्रपति शिवाजी। हाँ, तालियां तालियां तालियां। और उसके बाद में मैंने बात करके उतर रहा हूँ, बाला साहब चढ़ रहे हैं और हम लोग विंग में मिले। I will see to it that you will become a very big star in future. मैं sir thank you very much. मैं गया अपने स्पीच में, हम लोग बैठे कैंटीन में, एक एमएलए मेरे साथ बैठ गया, बोला सर आप शिवाजी बनेंगे। हाँ मैंने कहा क्यों? सर वो तो पाँच फीट भी नहीं थे शायद, छः, आप तो छः फीट के।
छोटे थे।
मैंने कहा देखिए मैं आपके शिवाजी का कद घटा नहीं रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ। <laughs> चुप हो गए। तो अच्छा हुआ फिर वो सीरियल बनी नहीं, क्योंकि आज मुझे डर लग रहा है कि अगर मैं शिवाजी बन जाता तो मैंने कहा, मैंने मैंने उनको उनको भी कहा, मैंने कहा देखिए फिल्म मीडियम में क्या होता है ना, एंगल कैमरे पे डिपेंड करता है, मेरी हाइट जरूरी नहीं हम ग्लोरीफाई करेगा, यहाँ तक का कैमरा रहता है हमेशा, तो मैं कर जाता, मुझे मालूम
मज़े मज़ेदार बातें जानता राजा, जो बाबा साहब पुरंदरे जी का लिखा हुआ नाटक है, उसमें जिन्होंने भी छत्रपति शिवाजी महाराज का रोल किया, वे सब पाँच चार या पाँच पाँच से ऊपर के थे।
जानता राजा इसमें देखा है मैंने प्ले देखा। अच्छा पाँच दस के आसपास थे, पाँच आठ
हाँ, ज़्यादा थे, पाँच सात पाँच आठ। जो हमें इतिहास में पता चलता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज का कद, जिसको हम फीट और इंच में देखते हैं, उनके कद का तो वर्णन नहीं हो सकता है।
हम्म हम्म हाँ सिर्फ का जो फिजिकल
ऐसा पराक्रमी हज़ारों सालों में एक बार होता है, जो फिजिकल अपीयरेंस जिसको है वो पाँच चार या पाँच पाँच था।
पाँच चार के अंदर ही है ना।
पाँच
पर मैंने उनको ये कहा, मैंने कहा देखिए फिक्र मत कीजिए, हमारे यहाँ कैमरा ऐसा होता है ना कि हम एंगल अगर दिखाएं तो हाइट का कोई प्रॉब्लम नहीं आता, हम मैनेज करेंगे।
जी जी जी।
बट अक्षय आपके बने हैं,
अभी जैसे हमारे श्री अक्षय कुमार जो हमारे प्रसिद्ध अभिनेता हैं, वो महेश मांजरेकर की फिल्म में उन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज का एक छोटा सा रोल किया है।
हम्म।
अब हम सभी जानते हैं कि अक्षय का कद छः फीट है, हाँ, छः फीट है, परंतु हमारा दर्शक इतने खुले मन का है, वो वो प्रतिमा देख रहा है, परफॉर्मेंस,
अक्षय भी मेरे जैसे या या सी अल्टीमेटली परफॉर्मेंस बोलता है सर आपका ये। मैं कई बार लोगों को कहता हूँ सिक्स पैक पे कुछ नहीं होता मेरे भाई, नकुल सहदेव अर्जुन अर्जुन शाले सिक्स पैक देखा के मैं मॉडल खड़े कर देते, मैंने कहा एक्टिंग यहाँ से होती है।
और लोग महाराज का पराक्रम देख रहे होंगे, महाराज का कद नहीं देख रहे।
एग्जैक्टली बराबर। चलिए मैं आपका एक ऑफिशियल सवाल आपसे पूछता हूँ। एक संस्कृत आचार्य के सुपुत्र को कौन सी चीज सिनेमा जगत में लाने के लिए प्रोत्साहित किया, कौन सी चीज ने? और अपने पिताजी के बारे में बताइए, उस समय संस्कृत कैसे पढ़ाते थे और आज की युवा पीढ़ी को इस चीज की कितनी आवश्यकता है, मतलब संस्कृत की, जो मैं भी कभी कभी कहता हूँ संस्कृत को बढ़ाना चाहिए।
अ, मेरे पिताजी राजस्थान में जैसे उनका जन्म हुआ था, जैसा मैंने आपको बताया कि 1936 में वो व्याकरण के आचार्य हो चुके थे।
हम्म आप देखो, आप बैकग्राउंड कैसा हो
और कई बार मुझे
ये डिफिकल्ट है, आप संस्कृत आप संस्कृत पढ़ लिख लेते हैं?
संस्कृत भाषा जैसा हम सोचते हैं कि कठिन है, वैसी नहीं है।
नहीं है ना,
और इस देश में ऐसे मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो एक मास के भीतर, एक महीने के भीतर संस्कृत बोलना,
सीख जाते हैं। मैं कई बार सोचता हूँ सीखूं सीखूं सीखूं, लेकिन फिर मैं अवॉइड।
उसके लिए ज़रूरी है कि आप संस्कृत बोलने वालों के बीच में जो संस्कृत भाषा के वर्ग होते हैं, उसमें आपको एक बार छोड़ दिया जाए, वहाँ कोई भी आपसे बात बिना संस्कृत, आप गलत संस्कृत बोलिए, लेकिन जब आप, हाँ, नहीं नहीं वो तो है, उसके अतिरिक्त भी संस्कृत की जो वर्ग हो रहे हैं, जो क्लासेस हो रही हैं, जो संस्कृत भारती नाम की संस्था है वो भारत में करती है।
हाँ, एक गांव है, एक गांव है पूरा संस्कृत बोलता है। हाँ हाँ, सिखाती है।
अब तो बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज भी हो गए हैं।
हम्म, तो आप गलत भी करो तो भी धीरे धीरे आप पकड़।
हाँ, वो आपको, आपसे कोई बात करेगा ही नहीं, आप जो कुछ भी बोलेंगे संस्कृत में ही बोलेंगे, गलत बोलेंगे सही बोलेंगे, जैसे ही आप गलत बोलेंगे वो सही क्या है ये बताएंगे, आपको धीरे-धीरे अभ्यास हो जाता है।
Yeah, that is how you will start getting.
मैं ऐसे कई छोटी-छोटी बच्चियों से मिला हूँ, 21-22 साल की लड़कियों से मिला हूँ जो बहुत ही धारा प्रवाह में संस्कृत बोलते
हाँ, मैं हैरान होता हूँ कि संस्कृत को हमारे देश में पंडितों की भाषा बना के डिमीन कर दिया है। हमारे कितना किसने का पंद्रह लाख पांडुलिपियां पड़ी हुई हैं, वो नॉलेज हमारा अनुवाद भी नहीं हो, शर्म नहीं आती हमारे साठ साल सत्तर साल से
उनका अभी तक अनुवाद भी नहीं हुआ, अनुवाद भी नहीं हुआ है। हमारे नेशनल मैन्युस्क्रिप्ट मिशन है जो अभी भी इतनी सारी पान जी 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 जी।
जो जर्मन में ट्रांसलेट करके दवाइयां बना के कमा रही है, आप लोग पागल हो।
जब मैं महाभारत पढ़ता हूँ या रामायण पढ़ता हूँ तो मैं संस्कृत के साथ हिंदी अनुवाद पढ़ता हूँ, और कई बार ऐसा भी हुआ है कि हिंदी अनुवाद गलत है, वो मैं प्रकाशक को भी बताता हूँ और कुछ संस्कृत के आचार्य को भी बताता हूँ कि इस पर फिर से काम करना चाहिए।
हम्म हाँ। डेफिनेटली, खैर सब नहीं कर पाता।
मैं फिर अपने पिता की ओर जाता हूँ।
हाँ, आपने वही बात की, वो ग्रामर के
और कि मैं आज भी, चूँकि उन दिनों जैसा हम परिवारों की हालत है कि हम अपने पिता से नहीं पूछते थे कि उनके अनुभव क्या हैं।
नहीं पूछते।
मुझे ये आश्चर्य है कि कैसे एक सिरोही के पास के एक छोटे से गांव से एक जवान व्यक्ति उस समय वाराणसी, काशी, बनारस गया होगा। आज हमारे पास ट्रेन है, जहाज है, उस समय तो हाँ वाराणसी बनारस जाना, जिस समय बस भी नहीं थी।
राजस्थान से बनारस, राजस्थान से।
मुझे याद है पचहत्तर तक, 1975 तक जब मैं गांव जाता था तो मेरे गांव पहुंचने के लिए जिला सिरोही से एक बस शाम को जाती थी, एक ही बस।
एक ही बस,
और यदि वो बस नहीं गई है तो आपको सिरोही में ही उस दिन रहना है, तो छात्रावास या कोई धर्मशाला, होटल की कोई सभ्यता तब तक विकसित थी ही नहीं, तो या तो धर्मशाला है उसमें जाके रहिए या वहाँ पे जो छात्रावास है वहाँ पे आप रह सकते हैं।
नेक्स्ट डे होगा भी नहीं हो। हम्म हम्म
दूसरा, वो गुरु शिष्य परंपरा में पढ़े हैं।
हम्म, जो अभी खत्म हो गया,
जो अभी खत्म हो गई है। तो मुझे कई बार ये भी आश्चर्य होता है कि गुरु शिष्य परंपरा में पढ़ना, इसका अर्थ है उनकी सारी जिम्मेदारी उनके गुरु ने ली है। पर वो काशी, और आज भी काशी में ये संभव है कि आपको, यदि आप संस्कृत पढ़ रहे हैं, विद्यार्थी हैं, दूसरे प्रदेश से आए हैं, तो आपकी जो रोजी रोटी है उसका, उसकी व्यवस्था हो जाती है।
यस हो जाती है।
इसलिए वो अन्नपूर्णा का नगर माना जाता है। तो कई बार मैं हैरान होता हूँ कि 1936 के पहले वहाँ जाना, गंगा के किनारे रहना, गंगा में स्नान करना, वहीं पठन पाठन करना और वापस अपने गांव लौटना। और जब उन्होंने अपने पिता को बताया कि उन्होंने ज्योतिष का अध्ययन नहीं किया, उन्होंने संस्कृत साहित्य और व्याकरण का अध्ययन किया है, तो मेरे दादाजी बहुत नाराज हो गए थे।
ग्रामर का
वो नाराज इसलिए हुए थे कि उनको लगा था कि एक बालक वहाँ जाएगा, ज्योतिष पढ़ेगा तो इसका जीवन निर्वाह हो जाएगा, ये व्याकरण से क्या करेगा, ये साहित्य आचार्य बनकर क्या करेगा।
तुम हाँ बिजनेस हो जाए, क्या करे,
तो मेरे पिता को एक चुनाव था कि वो एक मंदिर में पुजारी बनते या वो मुंबई आते और मुंबई में आके अध्यापन का काम, पढ़ाने का काम करते।
या
वो मुंबई आए और भारतीय विद्या भवन में वो पढ़ाने लगे।
चौपाटी में
तो जो संस्कृत साहित्य से जो मेरा परिचय हुआ उसका कारण मेरे पिता थे।
फादर के।
मैं कई बार लोगों से कहता हूँ कि कालिदास या कठोपनिषद मैंने बचपन में देखा है, और इसीलिए
हम्म,
2007 से 2012 के बीच में मैंने उपनिषद गंगा नाम का एक धारावाहिक किया था।
हाँ, नाम याद है, उपनिषद गंगा।
उसमें जिस दिन मैं कठोपनिषद कर रहा था, उस दिन कठोपनिषद का प्रकरण पूरा करने के बाद मेरे सामने उस समय एक जैन मुनि बैठे हुए थे। मैंने उनसे कहा कि मुझे आज समझ में आ रहा है कि मैंने बचपन में कठोपनिषद क्यों पढ़ा था, मुझे कुछ समझ में नहीं आया था, परंतु उसकी भाषा बड़ी सुंदर थी, पिता की किताब थी, मैंने पढ़ ली।
हम्म।
वर्षों बाद जब चिन्मय मिशन नाम की एक संस्था ने मुझे काम करने को कहा तो मैंने संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी तीनों में कठोपनिषद वापस पढ़ा।
हाँ, आप, हाँ।
तो मुझे कई बार लगता है कि हमें ये समझ में नहीं आता है कि हम ये यात्रा क्यों कर रहे हैं, क्यों मेरे हाथ में कालिदास पड़े, क्यों मेरे हाथ में कठोप डेस्टिनी, उसकी एक भूमिका होती है।
क्यों करते होता है, डेस्टिनी का एक बहुत बड़ा पार्ट होता
और आपको जानकर एक बड़े और आश्चर्य की बात होगी कि मेरे पिता ने संस्कृत पढ़ी, पर मेरे पिता ने हम पांच भाइयों में से किसी को संस्कृत नहीं पढ़ाई,
है। हम्म। किसी को भी नहीं पढ़ाई,
किसी को नहीं पढ़ाई। उसका कारण उनके अनुभव में ऐसा आया था कि उनको लगा कि संस्कृत अगर ये पढ़ गए तो जैसा आपने कहा कि ये सिर्फ पंडित हो सकते हैं, पूजा पाठ का काम करेंगे, इसके आगे ये जा सकेंगे, ऐसी कल्पना उन्होंने नहीं की थी।
पंडितों की जबान। हम्म। हम्म। हम्म।
आ, मेरे सभी भाई वो अलग-अलग, सबने शिक्षा ली, कोई वकील बना, कोई मास्टर ऑफ एजुकेशन हुआ। मैं उस परिवार का एकमात्र ऐसा व्यक्ति था जिसको इस बात का खेद रहा कि काश मेरे पिता ने मुझे संस्कृत पढ़ाई होती, क्योंकि नहीं, क्योंकि उसके बाद चाणक्य से लेकर आज तक मैंने जिन भी ग्रंथों को देखा है वो सारे संस्कृत के ग्रंथ हैं।
ऑफिशियली नहीं पढ़ाई, जरा भी नहीं पढ़ाई। हम्म।
वो चाहे वैदिक साहित्य रहा हो, वो चाहे हमारा पौराणिक साहित्य रहा हो, वो चाहे हमारे महाकाव्य हों, वो चाहे संस्कृत के नाटक हों, मैं जब भी पढ़ता हूँ तो संस्कृत, जैसे जब चाणक्य लिख रहा था तो मैं मुद्रा राक्षस पढ़ रहा था, मैंने समझना शुरू किया।
हम्म। तो आपने समझना शुरू कर दिया खुद ब खुद।
और अभी भी जैसे आ, कुछ वर्षों पहले मुझे
Is it a difficult language?
बिल्कुल नहीं है
It it is the mother of all the languages, ये भी ट्रू है।
इस mother of all the languages, ये बिल्कुल सच है, बिल्कुल।
जैसे आपने कहा तीन लाख शब्द है हमारे हिंदी में, हाँ, तो संस्कृत में कितने हैं?
तीन लाख तो हिंदी में है, संस्कृत की संपदा तो उससे बड़ी है। और संस्कृत में छंद, काव्य सबका इतना अनुपम सौंदर्य है।
संस्कृत तो बहुत बड़ी है
कई बार मुझे लगता है कंप्लीट लैंग्वेज है कि संस्कृत के खोने के साथ भारत की विरासत खो जाएगी।
और कंप्लीट लैंग्वेज है बोलते हैं, बहुत वो खो गई ना। मुझे आपने कहा पंद्रह लाख पांडुलिपियां खोली नहीं गई है, पढ़ी नहीं गई, उसको ट्रांसलेट करो ना।
पढ़ी नहीं कि उसका अनुवाद नहीं हुआ, उससे ज्यादा है।
वेदा, वेद को आपके दयानंद सरस्वती जी ने वेदाभ्यास किया। आप करिए साहब, स्कूल में छठी के लैंग्वेज में लॉर्ड मैकॉले ने साला इंग्लिश घुसा दिया था, आप संस्कृत क्यों नहीं घुसा सकते?
पर एक बड़ी मज़ेदार बात है कि संस्कृत के प्रति जिस प्रकार का मोह या आग्रह कुछ विदेशियों को रहा, जिसमें मैक्स मूलर, आपको जान के हैरानी होगी कि मैक्स मूलर कभी भारत में नहीं आए, पर संस्कृत के प्रेम में पागल थे।
मैक्स मुलर भी यस,
दारा शिकोह, औरंगजेब का बड़ा भाई, शाहजहां और मुमताज महल का सबसे बड़ा बेटा जी, जिसने बावन उपनिषदों का पर्शियन में अनुवाद करवाया और वे पर्शियन अनुवाद एक फ्रेंच ट्रेवलर के हाथों यूरोप गए और वहाँ के यूरोपियन विद्वानों ने जब उपनिषद को पर्शियन में पढ़ा तो शोपेनहायर जैसे जो विचारक थे, चिंतक थे, उन्हें लगा ये भारत की क्या थाती है।
या जिसने ट्रांसलेट करने की कोशिश की थी, या हम्म।
तो मेरे कहने का मतलब कि संस्कृत हमारी विरासत है, संस्कृत हमारी धरोहर है जिसको हम खो रहे हैं।
विरासत है जिसको हम खो रहे हैं, खो रहे हैं,
तो जैसे हिंदी पर हमारी सरकार, हाँ, और इसके अतिरिक्त संस्कृत के अतिरिक्त हमारी कई भाषाएँ हैं, जैसे पाली है, मागधी है, अर्धमागधी है, इन सारी भाषाओं में विद्वान हैं इस देश में, लेकिन उनकी संख्या धीरे-धीरे कम होती जा रही है।
और अगर हम पाले तो हमको बहुत कुछ मिल सकता है। पाली हम्म।
लेकिन मैं कई बार ये कहता हूँ कि भारत, कई बार मैं कहता हूँ एक विचित्र देश है कि जब जब हमको ये डर लगने लगता है कि इसका क्षय हो जाएगा, इसका नाश हो जाएगा, इसका लोप हो जाएगा, लुप्त हो जाएगा, उस समय विद्वान आते रहते हैं।
कम होती जा रही।
मैं ऐसे विद्वानों को जानता हूँ जिन्होंने ब्राह्मी पढ़ी है।
हाँ, उस वक्त तो उठते हाँ।
और मज़ेदार बात कि अशोकन स्क्रिप्ट जो ब्राह्मी में, जो उसके शिलालेख हैं, उसे भी एक अंग्रेज ने पढ़ा।
हम्म।
उसके लिए जब वो बनारस में डेपुटेशन पर था, काम पर था, उसको लगा ये कौन से स्क्रिप्ट है। तो कई बार मुझे लगता है कि रुचि और डेस्टिनी दोनों की एक भूमिका होती है जो आपको वहां ले जाती है।
नहीं, जैसे अभी हम, जैसे हम थोड़ी देर पहले हिंदी की बात कर रहे थे, वही चीज़ अगर हम संस्कृत को लेके आए, आपको क्या लगता कि क्या, जैसे मोदी जी ने आप करवा दिया कि इंग्लिश मेडिकल में करवा दिया, संस्कृत मैं समझता हूँ हिंदी से भी ज़्यादा समृद्ध लैंग्वेज है।
महत्व दे, समृद्ध भाषा है, बिल्कुल सही,
फायदा हिंदी जानने से ज़्यादा संस्कृत जानने से हो सकता है, जिसका बड़ा एग्जाम्पल जर्मनी के लोगों ने दवाइयाँ बनाई हैं, उनको डिकोड कर करके पढ़ पढ़ के, मतलब उसके अंदर खजाना छिपा हुआ है। अभी मैं वैद्यनाथ वालों के घर पे गया था, उनके बच्चों ने मेरे सामने खड़े होकर संस्कृत में पूरी एक पूरी पोएम सुनाई। छह बच्चे एक साथ में शुरू मेरे सामने, खत्म हुआ। मैंने कहा मतलब जानते हो? मतलब नहीं, वो लोग रट लेते हैं, जानते हैं, पर मैं बोलता हूँ आप उनको मतलब समझाएं, वो कैसे होगा बताइए मेरे को, पॉसिबल है?
बिल्कुल पॉसिबल है। और मुझे लगता है कि आने वाले कुछ वर्षों में आप इसका परिणाम देखेंगे। उसका एक कारण है कंप्यूटराइजेशन। अब विश्व की कोई भी भाषा किसी भी भाषा में अनुवादित हो सकती है।
ट्रांसलेट हो सकता,
अभी भी ऐसे हमारे पास उपकरण और माध्यम है, ऑप्शंस हैं, और अभी इन ऑप्शंस का बड़ी तेज़ी से विकास होगा।
ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस।
मज़ेदार बात यह है कि लगभग अभी सभी यूनिवर्सिटीज़ में संस्कृत पर बड़ी गंभीरता से काम हो रहा है। मैं दो यूनिवर्सिटीज़, एक के एडवाइजरी बोर्ड पर और एक का फाउंडिंग मेंबर हूँ, और उन दोनों में ही संस्कृत को लेकर विशेष काम करना। और एक मज़ेदार बात बताता हूँ कि देश के अलग-अलग हिस्सों में जहाँ संस्कृत के विद्वान काम कर रहे हैं, उनको भी अब ऐसा लगने लगा है कि सिर्फ हम अपनी रोजी रोटी के लिए संस्कृत का उपयोग ना करें। संस्कृत में जो गहन अध्ययन की आवश्यकता है, जिसको हम भाष्य कहते हैं, री इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन, वो कई लोग कर रहे हैं। मुझसे एक संस्कृत के विद्वान उन्होंने राजस्थान से संपर्क किया कि मैं यजुर्वेद के कुछ ग्रंथों के कुछ अध्यायों पर नए सिरे से काम करना चाहता हूँ, आप मेरी इसमें किस प्रकार से मदद कर सकते हैं। मैंने अपने परिचय से जिन यूनिवर्सिटी में मैं बात कर सकता था कि किस प्रकार से उनको अनुदान मिले, और आपको जान के हैरानी होगी कि कई विश्वविद्यालय इसके लिए तैयार थे।
हाँ, विश्व तैयार है, इंडिया क्यों नहीं तैयार है?
अ, मुझे लगता है जो कई बार हमारे माननीय प्रधानमंत्री अमृतकाल कहते हैं, कई बार हम लोग को ऐसा लगता था कि क्या ये सिर्फ एक स्लोगनरिंग है, एक स्लोगन है सिर्फ,
क्यों? हाँ, मुझे भी, मुझे भी इस, यही आपका पॉइंट मुझे, डोंट मेक इट स्लोगन.
लेकिन जब मैं गंभीरता से सोचता हूँ कि उन्होंने क्या दिया देश को अमृतकाल कह के, तो मुझे लगता है उन्होंने देश को अमृतकाल कह के जो हम आत्मविस्मृत देश है उसको झंझोड़ने की कोशिश की है।
हाँ, मतलब आप उसका, उसको विश्लेषण कीजिए, उसके संज्ञान लीजिए, उसके अंदर घुसे जागो।
सोया सोया हुआ देश है कि जागो जागो जागो।
I wish जागे, मैं कई बार बोल चुका हूँ,
मैं इसको इस तरह से कहूँगा कि हिंदू जागरण का अर्थ मुस्लिम विद्वेष नहीं है, एक बात होना भी नहीं चाहिए।
नहीं होना भी चाहिए। हमारी अप, हम अपना काम कर रहे हैं,
हिंदू जागरण का अर्थ है कि अपनी धरोहर, अपनी विरासत, अपनी संस्कृति के लिए सबको गर्व हो।
गर्व भी होना चाहिए और हमको मालूम है उसमें फायदा है और लेते क्यों नहीं।
दूसरी बात, जिस प्रकार से ये हिंदू जागरण, तो हिंदू सिर्फ राजनैतिक रूप से जागृत न हो, सांस्कृतिक हिंदू जागे
हम्म, बड़ा बड़े लेवल पे काम करना पड़ेगा। बहुत।
तो उसका देश को लाभ होगा। और उसके आगे जाके मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जब हम हिंदू शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो कोई उसे सनातन कहता है, कोई उसे वैदिक धर्म कहता है, कोई इसको बुद्ध का धर्म, बुद्ध ने तो कभी नहीं कहा, बुद्ध ने तो हमेशा धम्म ही कहा है, धम्म कहा है।
धम्मो धम्मम शरणम,
तो मैं समझता हूँ कि उपासना की पद्धति आपकी अलग हो सकती है, इस्लाम आपकी उपासना की पद्धति हो सकती है, लेकिन हम सब मूलतः हिंदू ही हैं।
रिलीजन है वो अलग अलग।
जो भी भारत में जिसने भी जन्म लिया है सभी हिंदू हैं।
सर इसके ऊपर मेरी, हाँ, सब हिंदू से निकले हुए हैं, मैं ओपनली बोल चुका हूँ, चाहे हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन मेरे पे खड़े हो गए, सर जैन पहले आया है।
और
अरे मैंने कहा यार नहीं आ सकता यार, मुझे बहुत समझाना पड़ा उसको बोल। मैंने आपको पता है आपके फर्स्ट तीर्थंकर जिसका नाम बाद में ऋषभ भी ऋषभ थे, वो आपने वो आपने कैलाश पर्वत की, यहाँ मैंने कैलाश की फोटो लगाई, मेरे को इससे नॉलेज मिला पूरा।
ऋषभदेव, हाँ,
कैलाश पर्वत के नजदीक जाके उसके हजारों लोगों ने समाधि ली थी, तो वो आपको पता होगा ये। तो इसका मतलब है कैलाश पर्वत तो हमारे शिवजी का वास है, तो इसका मतलब शिवजी वहां का वास है, तो हिंदू धर्म तो पहले होगा ना, तभी तो जाके वहां पर गए।
मैं तो इसको दूसरे तरह से कहूँगा मुकेश जी कि कौन पहले आया कौन बाद में आया, ये बहुत महत्व, ये सभी इसी ज़मीन से आए हैं।
हाँ हाँ, इम्पोर्टेंट नहीं है,
ये सारे मत, ये सारे विचार, ये सारे दर्शन, ये सब हमारी थाती है और हम सब उसके उत्तराधिकारी हैं। और जब मैं ये कहता हूँ कि मैं हिंदू हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बुद्ध की परंपरा का उत्तराधिकारी नहीं हूँ।
नहीं होना भी नहीं चाहिए।
मैं उत्तराधिकारी हूँ, मैं बुद्ध का उत्तराधिकारी हूँ, मैं महावीर का उत्तराधिकारी हूँ।
सब सब उत्तराधिकार
जितने भी मत इस देश में, सिखिज्म, मैं उसका उत्तराधिकारी हूँ।
सिखिज्म या हम्म, इसी से हम जुड़े हुए हैं और
तो ये हाँ, मैं इसमें संघर्ष नहीं देखता, मैं इसमें समन्वय देखता हूँ। हमारे पास इतनी विविधता है, जो भी मार्ग आपको ठीक लगता है आप उस मार्ग को चुन सकते हैं। जिस मार्ग से भी आपको जो बातें अच्छी लगती हैं वो आप चुन सकते हैं। तो कई बार मैं जब बुद्ध की बात होती है तो कई बार मैं कहता हूँ कि आने वाली सदी या आने वाले कुछ वर्ष बुद्ध के हैं। लोगों को आश्चर्य होता है कि मैं ऐसा क्यों कहता हूँ, उसके कारण है।
हम्म,
और अहिंसा और अहिंसा के अलावा मूर्ति पूजा के बिना की उपासना।
अहिंसा,
मजेदार बात यह है कि उपनिषद में भी मूर्ति पूजा के बिना की उपासना का प्रावधान शुरू में रहा है।
मूर्ति पूजा के बिना शुरू में रहा है, जो दयानंद सरस्वती ने विरोध किया,
हाँ, आप भी जानते हैं कि दयानंद सरस्वती ने मूर्ति पूजा का विरोध किया है, उन्होंने उसको स्वीकार नहीं किया है और बाद में समाज के कई
विरोध किया, बहुत बड़ा विरोध। पर ये सच है कि बौद्ध, मैंने जातक कथाएं का, मैंने मैंने एक बार एक एक, एक सीरियल में बुद्ध बना था, मुझे उन्होंने पूरे पूरे वो जटाएं बना के और जातक कथाओं के ऊपर उसने एपिसोड बनाए थे।
जी।
वहां पर मेरे को पढ़ने मिला कि ए पंडित, उस पंडित का वो मत कर। मैंने कहा कि पंडित का विरोध किया है तो इसका मतलब पंडित होगा ना पहले, फिर क्यों बोलते बुद्ध बुद्ध पहले आए?
नहीं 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 हाँ हाँ हाँ
तो किसी ने कहा सर जातक कथाएं तो मिथ है सर, वो वो, वो मुझे नहीं मालूम, बट ऐसा सच है कि पंडित पंडितों का विरोध करते थे बौद्ध?
नहीं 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 ऐसा नहीं नहीं ऐसा ऐसा नहीं है। अ, ये तो हम मनुष्यों का दुर्गुण और दोष है कि हम दूसरों की जो छिद्रान्वेष जिसको कहते हैं, दूसरों के छिद्र देखना शुरू करते हैं।
हाँ वही तो करने देखते हैं।
मज़ेदार बात है जिससे मैं अपनी बात पूरी करूंगा कि आदि गुरु शंकर को हम प्रच्छन्न बौद्ध कहते हैं।
हम्म हाँ?
प्रच्छन्न बौद्ध, ढका हुआ बौद्ध, इसलिए कि उपनिषद और बुद्ध का दर्शन कई बार इतने नजदीक आ जाता है कि हमको अंतर नहीं समझ में आता है कि बुद्ध का मत क्या है और शंकर का मत क्या है।
प्रच्छन्न बौद्ध।
शंकर का मत ये वैदिक मत है।
वैदिक मत।
तो इसलिए कई बार जो विद्वान हैं वो कई बार कहते हैं कि शंकर भी ढके हुए छुपे हुए बुद्ध ही हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे भारतीय विचारों में जो एकात्मता है उसके स्वर को हमने अगर पकड़ लिया, उसके हमने भाव को पकड़ लिया, तो फिर संघर्ष नहीं है, समन्वय है। तो इसे बांटते हैं।
पर यहाँ बांटते हैं हमारे पॉलिटिकल भी है
और इसीलिए कई बार जब इस देश में हाँ
और अहम भी बड़ी बात है कि नहीं मैं हूँ, मैं हूँ, ये भी धर्म बोले संप्रदाय है, आप जो ठीक बोल रहे हो, सब संप्रदाय हैं, ये रिलीजन है, धर्म नहीं है।
संप्रदाय संप्रदाय और धर्म ये दो अलग अलग वस्तु है। बिल्कुल सही बात, आपने इसको ठीक पकड़ा है।
हम्म।
और इसलिए कई बार जब सरसंघ चालक पूजनीय मोहन भागवत जी जब कहते हैं कि हम सबका डीएनए एक है, उसका हिंदू समाज से ही विरोध होता है।
मोहन भागवत यस,
आपने देखा होगा कि हिंदू समाज के कई लोग उसका विरोध करते हैं, पर कई बार अगर गंभीरता से सोचें तो ये बात सच है कि हम सबका डीएनए एक ही है।
हिंदू है। आप जितने मुस्लिमों को पकड़ो उनके फोर के फोर फादर पटेल थे या कोई गांधी थे या वो निकलते हैं।
जी जी जी। और एक बार हाँ, जिन्ना की तो पहली पीढ़ी थी, पहली पीढ़ी थी जिन्ना।
जिन्ना की बात पड़ती <laughs> फिर क्यों नहीं मान जाते लोग कि आप कन्वर्ट।
और एक हाँ, और एक बार हम लोग इसको भूल भी जाते हैं। एक बार मैं इसके लिए भी तैयार हूँ कि हिंदू मुस्लिम को लेकर समाज में संघर्ष, विद्वेष, स्पर्धा ना हो। यदि उन्हें ऐसा लगता है कि इस्लाम के प्रति उनकी आस्था है। इस्लाम के प्रति आस्था से किसी को भी अंतर नहीं पड़ता, लेकिन जब उनकी आस्था किसी विदेशी आक्रांता के प्रति होती है, जब वो अपनी प्रेरणा का स्रोत बाहर से आए हुए हमलावर को मानते हैं, तब हिंदू समाज के साथ या भारतीय समाज के साथ, जैसे बाबर हुआ।
फर्क करो आप अपने अपने धर्म। हम्म। जैसे औरंगजेब हो गया, जैसे बाबर हो गया।
मैं तो कई बार ये भी कहता हूँ, इस बात के लिए भी मैं तैयार हूँ मानसिक रूप से कि औरंगजेब ने भी भारत की भूमि में जन्म लिया है। हो सकता है कि इतिहास में जो उनके क्रूर कर्म रहे हैं उनकी हम निंदा करें, लेकिन हम उसको डिसोन नहीं कर सकते। अकबर ने भी भारत में जन्म लिया है।
हाँ आए तो बाबर आए, फिर अकबर यहाँ पैदा हुआ,
आए हाँ, बा, बाबर के बाद हुमायूं थोड़े समय के लिए बाहर गया, वापस यहाँ आए, लेकिन उसके बाद उन्होंने यहीं जन्म लिया है, इसलिए जिसने भी यहाँ जन्म लिया है उसे मैं हिंदू मानता हूँ।
हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, जहांगीर। <laughs> सही बात है, आपकी बात में दम है बात का। क्यों नहीं मानते हम लोग आखिर तो? और वो लोग क्यों, वो खुद क्यों नहीं मानते कि आप बाहर से आकर यहाँ पर आए, आप हाँ, वहाँ गड़बड़ शुरू
इसलिए कि वो जब अपने को तैमूर का वंशज मानते हैं, वहां से लड़ाई शुरू होती है।
है। बात बात बहुत मुश्किल है, मुझे नहीं मालूम इसका हल क्या है, पर होना चाहिए, आएगा निकले।
नहीं नहीं, इसका भी हल जो मेरा
पर ये जो संस्कृत की बात है, इसका मैं कंप्लीट करूं, आपको क्या लगता है कि अगर संस्कृत को उजागर करने कर, कर किसी तरह से, जैसे आप बोल रहे प्रयास चल रहा है, अगर उजागर हो जाए आज से पंद्रह बीस साल समझ क्या हमारा देश पिछड़ जाएगा वर्ल्ड के मुकाबले में?
बिल्कुल बिल्कुल नहीं, मुझे याद है आ, मैंने एक फिल्म बनाई थी मोहल्ला अस्सी।
मोहल्ला अस्सी, हाँ नाम सुना मैंने।
मोहल्ला अस्सी, वो कई कारणों से उसके बड़े विवाद रहे, वो किसी और दिशा में चल गई।
हम्म।
लेकिन मेरी चिंता उस फिल्म में संस्कृत पढ़ाने वालों की थी कि कैसे संस्कृत को बैलगाड़ी के युग की भाषा कहा। एक हमारे देश के गवर्नर थे जिन्होंने संस्कृत के बारे में ये कहा कि ये बैलगाड़ी के युग की भाषा है।
नहीं, बार बार यही बोलते हैं लोग, पुराने बहुत पुराने।
तो मेरा प्रयत्न ये था कि क्या वास्तव में ये बैलगाड़ी के युग की भाषा है? आज संस्कृत के विद्वानों के सामने चुनौती क्या है कि वो विद्यार्थी नहीं है, कौन पढ़ रहा है संस्कृत? तो संस्कृत वो पढ़ रहे हैं जिन्हें कर्मकांड में रुचि है। तो जब तक मैं वापस एक बात कहना चाहूंगा कि जीविका उसका आधार नहीं होना चाहिए, जब तक हम संस्कृत का सम्मान नहीं करेंगे, संस्कृत बोलने वाले का सम्मान नहीं करेंगे, जीविका की तरह उसको नहीं लेना है, उसका एक सम्मान, सम्मान।
हम्म। एग्जैक्टली. जीविका की तरह नहीं, बट लैंग्वेज को लाना जरूरी है। जैसे आप बोलते हैं हिंदी मातृभाषा है, वैसे संस्कृत तो हमारी मदर भाषा हो गई और लैंग्वेजेस की।
मैं एक मज़ेदार बात कहूँ कि जब कोई बहुत, कोई एक व्यक्ति बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलता है तो हम कहते हैं कि वाह देखिए ये कितनी सुंदर अंग्रेजी बोलता है।
हम्म। कितने फर्राटे के इंग्लिश बोल रहा है
लेकिन जब कोई व्यक्ति बहुत अच्छी हिंदी बोलता है तो हम उसे क्या कहते हैं, अरे पंडित है।
पंडित है। ये ये हमारे ये मनो मनो मन मनोविज्ञान या गलत डाल दी गई है, एक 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 परसेप्शन गलत है।
हाँ, वृत्ति वृत्ति।
लॉर्ड मैकॉले ने, मुझे करेक्ट कीजिए, you may be knowing more, मुझे बताया गया था कि नौ लाख गुरुकुल थे जिसमें सात लाख गुरुकुल उसने नष्ट कर डाले।
गुरुकुल बंद किया गुरुकुल बंद किया है। मतलब मज़ेदार बात यह है कि शिक्षा का केंद्र, विश्व की शिक्षा का केंद्र पूर्व था, अब विश्व की शिक्षा का केंद्र पश्चिम है, पश्चिम है,
पूर्व था। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गलत है। और क्या सीखेंगे वहां पर आप? माफ करना, मैं बोल भी गया कई बार, अरे साहब वहां पर मदर टेरेसा को पढ़ाते हैं, झांसी की रानी नहीं पढ़ाते, नहीं चाहिए मेरे को आप आप मेरे को कोई आर्ग्यूमेंट, मैंने कहा देखो हमारे देश का दुर्भाग्य है कि हमारे देश का इतिहास यहाँ के लोगों ने नहीं लिखा, बाहर के लोग हमारे देश का इतिहास लिखते हैं। अरे साहब हमारे तो आर्यन आर्यन हम लोग तो यहाँ से आए थे।
बाहर से आए हैं।
अरे मैंने कहा आर्यन इधर के ही हैं यार। नहीं साहब वो, अब मैंने कहा तुम लोग पढ़ते हो किताबें कौन सी जो बाहर के लोगों ने लिखी है। दुख की बात है कि हमारे यहाँ पर, और हमारे यहाँ पर कभी भी किताबें नहीं लिखी गई जो यहाँ पर ब्रिटिश के ज़माने से शुरू हुआ है।
नहीं, ओरल ट्रेडिशन हमारे मौखिक परंपरा रही है।
एक एक चीज़, हाँ हमारे यहाँ गुरु कान में शिष्य को कान को बोलता था, बेटा फादर बेटे को सिखाता था।
हाँ,
इसीलिए हमारी जो शिक्षा है वो वो हम पब्लिसाइज नहीं करते थे। हिंदू ने कभी ये नहीं कहा कि मुझे धर्म का प्रचार करना है। आपने कहा ना Hindu the way of life, हम जीना चाहते हैं ऐसे, पर वहीं उसका नुकसान उठा रहे हैं आज।
अतीत को हम क्यों, अतीत को हम क्यों देख रहे हैं?
आगे को रखो, प्रगति को भी रखो।
अतीत को हम इसलिए देख रहे हैं कि मनुष्यता ने कितनी प्रगति की है हर संदर्भ में, और उसके प्रकाश में हमको भविष्य का निर्माण करना है।
हाँ तो तो नापोगे आप, हाँ
तो कोई भी भविष्य अतीत के बिना हो ही नहीं सकता।
हो ही नहीं सकता। अतीत की जानकर वर्तमान ठीक करके आप भविष्य में जाओगे।
और आ, आपको जानकर, मतलब जानते ही होंगे आप कि मुझे कई बार ये लोग चुनौती कहते हैं कि तुम अतीत जीवी हो क्या, तुम अतीत में अटक गए हो, तुम इतिहास पर ही काम करते हो।
हम्म
तो मैंने कहा कि मैं हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आया ही इसलिए था कि मुझे वो कहानियाँ कहनी है जो आपके चेतना का, आपके कॉन्शियसनेस का हिस्सा नहीं है।
नहीं है,
मैं संस्कृत साहित्य से कहानियाँ कहना चाहता हूँ, मैं पुराणों से कहानियाँ कहना चाहता हूँ, मैं अतीत से कहानियाँ कहना चाहता हूँ, और मैं उस संसार का सृजन करना चाहता हूँ जिस संसार को आपने देखा नहीं है। जब मैं मौर्य काल का सृजन करता हूँ तो आपने उस काल को देखा नहीं है।
देखा नहीं है, देखा नहीं, सैडली हाँ
जब हाँ, जब मैं महाभारत या रामायण के काल का सृजन करता हूँ या दूसरे लोग करते हैं तो आपने उस काल को देखा नहीं है।
देखा नहीं।
और ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ ग्रंथों के आधार पर कर रहा हूँ, मैं पुरातत्व के ग्रंथों का आधुनिक जो खोज हुई है, जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, मैंने मृत्युंजय नाम का धारावाहिक बनाया था, और मुझे आज ये कहते हुए कोई शर्मिंदगी नहीं हो रही है कि मैं बिल्कुल गलत था।
मृत्युंजय यस हम्म बना।
बिल्कुल गलत इसलिए था कि उन दिनों मैं पुरातत्व की, आर्कियोलॉजी की बहुत सारी पुस्तकें पढ़ रहा था और एक विचार से मैं इतना प्रभावित हो गया था कि मुझे लगा कोई क्रांतिकारी कदम उठाना चाहिए, जो बिंब या इमेजेस, जिसके लिए मुझे श्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार भी मिला।
हम्म।
परंतु आज मैं जब पलट कर देखता हूँ तो मुझे लगता है जिन बातों का वर्णन महाभारत में था, महाभारत में है, यदि मैं उसके प्रति ज़्यादा ईमानदार रहता और वे बिंब, वे इमेजेस जो भारत के जनमानस में बसे हुए हैं उसके अनुरूप बनाता, तो शायद मुझे ज़्यादा सफलता मिलती।
ये मैं आपको बोलना चाहता हूँ, आस्था को मत तोड़िए।
आस्था, आस्था को चुनौती मत दो।
आस्था जो जो अभी इसने किया राम,
हमारे जी जी जी।
मत करिए साहब, आप आप सक्सेसफुल नहीं होंगे। आप क्वेश्चन में, आस्था पे क्वेश्चन नहीं होता, तर्क वितर्क नहीं होता। आप और और उसको मान के चलिए, नहीं ये मेरा इंटरप्रिटेशन है। जैसे एकता कपूर को मैंने बहुत सुनाया था, तुमने हमारे तुमने हमारे महाभारत का सत्यानाश कर दिया, टाटू लगा दिया यहाँ पर।
मुझे याद है, मुझे मैं <laughs> मुझे याद है, मुझे याद है,
क्यों भाई, आप क्या व्यास मुनि से आगे बढ़ जाएंगे? तो तो लोग ये सब बाहर वाले लोग हैं, जितने भी लोग सोचते हैं ना कि हम हम आप ज्यादा अच्छा बना सकते हैं, अरे साहब लेकिन आप successful to commercially you will not be successful. Peter Brooks की महाभारत आपको याद होगा सर, नौ घंटे का प्ले किया था उन्होंने आप।
मुझे दे, मैंने देखी थी उसे। जी जी जी।
सर मुझे शफी इनामदार और और नसीरुद्दीन शाह मेरी वैन में बैठे थे, हम लोग शूटिंग कर रहे थे, शायद तहलका की बात, मेरी वैन होती थी, मैं वहाँ बैठ के हम बातें बातें भाई मेरे को, मैंने बोला यार मैंने तुम्हारी कल ब्रुक्स पीटर ब्रुक्स की महाभारत देखी। अच्छा, मैंने कहा हाँ, लेकिन आधे में रोक दी मैंने। नसीर ने ऐसा देखा, शफी ने ऐसा देखा, अरे वर्ल्ड क्लास ये वो, मैंने कहा होगा लेकिन मेरी महाभारत नहीं है वो। बोला क्या मतलब आप? मैंने वो निगरो को कृष्ण बना दिया था, निगरो भीष्म था, ठीक है, इंटरनेशनल कास्ट की फिल्म थी, टाट के कपड़े पहने हुए। मैंने कहा मुझे महाभारत नहीं लगी, तो अच्छी फिल्म होगी। तो नसीर बोला या शफी बोला? बोला यानी कि तुम क्या कहना चाहते हो कि उस जमाने में लोग मुकुट पहन के मारे वॉर्ड करते थे? मैंने कहा करते थे नसीर, वर्णन है महाभारत में, पढ़ो।
वर्णन है, वर्णन है।
जो हीरे जवाहरात के वो थक गया था दुर्योधन देते देते, जब उसके कर लेके आता था, दीवारें थी, ये था, सब कुछ था, और आप आप बोलते हो कि नहीं था आप, और ये टाट के कपड़े बना के आपने रख दिए। बोला मुकेश तुम पंडितों पंडित की ऐसे कुछ बात किया, पंड, पंडितों की बात कर रहे हैं या पंडा की पंडे की बात कर रहे हैं। मैंने कहा ओए तुम्हारे हजरत बल का एक बाल हिट गया था, तुम सब खड़े हो गए थे। This is my epic, don't change it.
मैं मज़ेदार बात बताता हूँ।
हम्म
पीटर ब्रुक की महाभारत दूरदर्शन पर दिखाई गई थी।
हम्म दिखाइए।
मैं और मेरे बड़े भाई साहब जो चाणक्य के निर्माता थे, हम दोनों उसको देख रहे थे।
हम्म हम्म हम्म
और मैंने उसके सभी प्रकरण देखे, मेरे ख्याल से सात या आठ थे, मैंने सभी देखे।
हाँ।
मैं उसको एक प्रयोग के तौर पर देख रहा था, लेकिन मेरी भाभी जब देख रही थी तो उसको ये हैरानी थी कि हम दोनों क्या देख रहे हैं।
हम्म।
हम्म, क्यों देख रहे हैं?
उनको आ क्यों देख रहे हैं?
क्यों देख रहे हैं,
तो मैंने उनसे कहा कि मैं एक प्रयोग के तौर पर देख रहा हूँ कि विश्व के एक कोने में बैठा हुआ आदमी हमारी महाभारत को किस तरह से देख रहा है।
कैसे इंटरप्रेट किया, या, या
तो वो स्थान, वो स्पेस भारतीय समाज ने रखा है। मज़ेदार बात यह है कि आप पीटर ब्रुक की महाभारत भी बना सकते हैं।
आप कर सकते हो, यस। बट अगेन मैंने वहां उठाया, मैंने कहा you make this but don't call it, जैसे एकता कपूर ने कहा था हमारी महाभारत, मैंने कहा डोंट कॉल इट हमारी महाभारत, आप बोलो ये मेरी महाभारत का अपना मेरा वर्जन है, आप इंटरप्रिटेशन बोलिए पीटर ब्रुक्स के inter, but this is not our, our Mahabharat is Vyas Muni का लिखा हुआ महाभारत। हम लोग डरते क्यों हैं?
मुझे याद नहीं वो कौन सा चैनल था, उसमें महाभारत में कॉन्सेप्ट किसी एक व्यक्ति का नाम आता था, तो दुख भी और हंसी दोनों आई कि महाभारत का कॉन्सेप्ट व्यास के अतिरिक्त किसका हो सकता है।
मैं वही पढ़ा, मैंने कहा तुम व्यास मुनि से आगे बढ़ रहे हो जिसने लिखा कि इसके अंदर जो कुछ भी है देश दुनिया में है, दुनिया में जो कुछ भी नहीं है वो यहाँ भी नहीं है, दुनिया में नहीं।
जो नहीं यहाँ नहीं।
इतनी कॉन्फिडेंस है लिखने वाले के बाद में आप टाट, आप चेंज करके ड्रेस, टाटू लगाते हो, फिर मैं मॉडल को पूरे सिक्स पैक, अरे मैं, मैं बहुत भड़का था। मैंने मेरे हम्म,
मैं मुकेश जी आपको एक मज़ेदार बात बताता हूँ। उन्नीस सौ चौरानवे में मैंने पहली बार मृत्युंजय स्वर्गीय शिवाजी सावंत का पढ़ा।
हम्म, हम्म, कर्ण, कर्ण के वो बनाया था ना, हम्म।
मैं अभिभूत था उनकी लेखनी से, कर्ण पर थे। और ये बात और है कि उनका कर्ण और महाभारत का कर्ण दोनों अलग थे, अलग है, अलग है, अलग।
अलग है सर, कर्ण को फ्रस्ट्रेशन होता था, सावंत
वो बिल्कुल इंटरप्रिटेशन थी और उसका शिवाजी सावंत का पुणे के लोगों ने विरोध भी किया था।
किया था विरोध,
हाँ, विरोध किया था कि ये वेद व्यास की महाभारत से अलग है। परंतु जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि उन्नीस सौ चौरानवे में जब मैंने पहली बार मृत्युंजय पढ़ी, उसके बाद मैंने भैरप्पा का पर्व भी पढ़ा, उसके बाद महाभारतकालीन समाज सुखमय भट्टाचार्य की मटेरियल कल्चर पर, उसकी सभ्यता को लेकर, उसके संसार को लेकर एक बहुत ही सुंदर पुस्तक है जो मूल बंगाली में है।
हम्म,
मैंने इसका हिंदी अनुवाद पढ़ा।
हम्म,
कई बार आपके जीवन में वो महाभारत चलती रहती है और पिछले वर्ष मैंने कुरुक्षेत्र में जो महाभारत का म्यूजियम बन रहा है उसकी स्क्रिप्ट मैंने लिखी।
अच्छा,
जो भी आप उसमें चित्र देखेंगे, हाँ वो मैंने लिख लिया है, अब वो म्यूजियम बन रहा है, वो मैंने अपना काम उनको खत्म करके दे दिया।
आप लिख रहे हैं, बन गई, बनने वाले, हम्म, हम्म,
अब चित्र जैसे बनेंगे वो मैं देखूंगा। मेरा जो क्षेत्र था वो महाभारत जैसा लिखा गया है, उसको उस तरह से प्रस्तुत करना जिसे चित्रकारों को विजुअलाइज करने में आसानी हो।
हम्म, हम्म। आपने वो सिमिलैरिटी रखी, रखी है, बिकॉज मुझे कई बार ऑब्जेक्शन होता है, कुछ लोग जो चेंज करने की कोशिश करते हैं।
मैंने स्क्रिप्ट दे दी, हाँ, एक साल, एक साल, जी जी जी
आप यही चीज़ जो आपने महाभारत के रामायण के साथ की है, महाभारत के साथ बूट टाट के चमड़े के जूते, हनुमान को ऐसा बना दिया, किसी ने लिखा था हनुमान के बारे में, सर ऐसा लगा कि हनुमान की ड्रेस बांग्लादेश से बनकर आई थी, दाढ़ी लगा दी।
जी।
मैंने कहा आप भले बोलते हो कि मैं करता हूँ, पर can you do this with Muslim धर्म, can you do this with Sikh धर्म, can you do this with Christian धर्म? आप यहाँ करते हो क्योंकि कंट्रोवर्सी पैदा होगी, पब्लिसिटी होगी, करोड़ों की फ्री पब्लिसिटी मिलती है, फिर फिल्म चल भी जाती
मुकेश जी, इसमें मैं जो मैं जैसा सोचता हूँ,
है। हम्म,
मेरा ये मानना है कि भारत की विराटता इतनी बड़ी है हमारे पुराणों को लेकर भी कि वो आपको अवसर देती है।
हम्म। अवसर देती है, एक्सेप्ट
लेकिन सवाल जो ये है कि क्या आपने मूल देखा है? अगर मूल नहीं देखा है तो प्रश्न चिन्ह लगते हैं।
तो फिर आप, आप गलत फहमी में चले जाओगे ना।
इसलिए जी, इसलिए मैंने अपने साथी साथियों से बात भी की थी जब आदि पुरुष आई, मेरे दोनों मित्र हैं श्री मनोज मुंतशिर और उसके निर्देशक, और मैंने उनको कई सामग्री की रामायण में जो जो वर्णन है वो मैंने उनको बताया भी कि इस पृष्ठ पर यह है।
पूरा आने वाली जनरेशन तो यही बोलेगी कि राम ऐसा था। हम्म, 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 हम्म।
लेकिन हाँ, जो संकट होता है कई बार जब हम रचना की एक छलांग लगाते हैं, उस छलांग लगाते समय हम अपने सामाजिक उत्तरदायित्व को भूल जाते
भूल जाते हैं ना, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भूल जाते हैं।
हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी को भूल जाते हैं, और उस समय कोई कोई चेताने वाला हमें नहीं होता।
क्रिएटिव लिबर्टी है भी होता भी नहीं होता।
तो कई बार ऐसे बड़े बूढ़े आपके पास रहने चाहिए जो आपको चेताएं।
एग्जैक्टली। वो कौन सा था आपका राइटर का नाम क्या बताया आपने? मैं बच्चों के लिए बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा ओए, तो तुम बच्चों को ये बताना चाहते हो कि टपोरी लैंग्वेज में भीष्म हनुमान बात करते थे, तेरे में तेरे बाप की जलेगी लंका, तेरे वो जलेगी तेरे, तो अगेन वो बोलते हैं कि हम अपनी उत्तरदायित्व तो भूल जाते हैं।
पर और इससे कई बार मैं ऐसा भी सोचता हूँ कि जब एक जो भी परिणाम जो भी उसने सोचा होगा, उससे हम सभी लोगों के लिए जो आने वाले भविष्य में इस तरह का सिनेमा बनाने की सोचते हैं, हम सब सावधान हो गए, सावधान।
गलत बात हम्म। हो जाए। मेरे को ये बोलता हूँ, मैंने कहा कि और कुछ नहीं हो पर हिंदू जागा है कि नहीं जागा, पर आने वाला दूसरा प्रोड्यूसर हिम्मत नहीं करेगा। ये क्लियर पॉइंट है कि आप एक ही धर्म से जो सॉफ्ट टारगेट है उसको कर रहे हो, दैट्स ऑल. आप बंद कर दीजिए। हम लोग सब भाई भाई हैं भाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब भाई भाई, काहे को किसी के और के धर्म में घुसते हो आप। चल सर, ये हम थोड़ा सा अभी आई थिंक पकड़ के हम इसमें घुस जाएं।
आगे बढ़ते हैं।
ओके, अभी चाणक्य की बात है। काफ़ी रिसर्च और हार्डवर्क करते हुए आपने एक हिस्टोरिकल सीरियल बनाया जिसका नाम है चाणक्य। किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा इस दौरान, संक्षिप्त में बता दीजिए कि क्या आपको तकलीफ आई बनाने में।
सबसे पहले तो दूरदर्शन
Doordarshan was not ready first,
Doordarshan ने उसे अस्वीकृत कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया था, सब जानते हैं।
पहले असली कर
फिर मैंने दूरदर्शन से एक लंबी लड़ाई लड़ी। जब वो आना शुरू हो गया तो उस पर सबसे बड़ा आरोप था कि ये हिंदू विचारों का पक्षधर है,
हिंदू विचारों का पक्षधर होना कोई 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 क्राइम है?
पक्षधर है, ये हिंदू विचारों का प्रवाह कर रहा है। दूसरी बात, ये संघ की विचारधारा से, राष्ट्रीय स्वयं स्वयंसेवक संघ की विचारधारा से प्रेरित है।
अगेन आरएसएस,
तीसरा आरोप, इसके पीछे जो भी निवेश है या जो इनको धन जहां से मिल रहा है वो भाजपा है। तो एक और सरकार की ओर से विरोध ये हुआ था, ये हुआ था, सरकार की ओर से हुआ था।
ये ग, ये सरकार के अफसरों की तरफ से। अच्छा, सरकार या दूरदर्शन?
दूरदर्शन।
हाँ।
दूरदर्शन दूरदर्शन तो सरकार के आदेश का ही पालन कर रही थी।
सरकार की है, यस यस, कांग्रेस ही को भी, उसमें कांग्रेस था आपका।
दूस उस समय कांग्रेस सरकार थी। दूसरी ओर वह मीडिया जिसको इस विचार के साथ कोई संतुलन जो नहीं बना पा रहे थे, तो एक और दूरदर्शन का विरोध, एक और सरकार का विरोध, एक और पत्रकारों का एक जो समूह है, जो एक गिरोह है, उसका विरोध।
हम्म।
इन सब विरोध के बीच में हम लोगों को एक समय लगने लगा था कि हम कर क्या रहे हैं और क्यों कर रहे हैं।
क्यों कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, पंगा क्यों ले रहे हैं,
हम लोगों ने कभी ये नहीं सोचा था कि ये रिएक्शन, इस प्रकार की प्रतिक्रिया आएंगी।
ये रिएक्शन आएगा।
और उसकी एक प्रतिक्रिया का कारण ये भी रहा कि मेरे बड़े भाई साहब जो इसके निर्माता थे, उन्होंने उसके बाद ये तय कर लिया कि मैं सिनेमा और टेलीविज़न की दुनिया से दूर जा रहा हूँ, मैं व्यवसाय करता हूँ।
हम्म। अच्छा, इतना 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 वो
हाँ, प्रतिदिन मुझे दूसरों के कटघरे में खड़ा होना पड़ता है। मुझे लोग कटघरे में खड़ा करके सवाल करते हैं कि आपके पास पैसा, मतलब एक छोटी सी बात जो आपने अभी हिंदू मुसलमान की कर रहे थे, इस प्रकार का भी लेख आया कि इस धारावाहिक में काम करने वाले सभी हिंदू हैं।
अच्छा यहाँ क्यों, क्या है? हाँ। हम्म।
उन लोगों ने ध्यान से नहीं पढ़ा कि इस धारावाहिक का जो वेश विन्यास जिसने कॉस्ट्यूम डिजाइन किए हैं उसका नाम श्री सलीम आरिफ है।
यस।
तो कई बार जब आपको एक सीरियल पर आघात करने होते हैं, आपका दृष्टिकोण संकीर्ण होता है, तो आप बहुत सारी, तो इतने स्तरों पर जो लड़ाई कर रहा था, और उसके बाद मैंने भी लगभग तय कर लिया था कि भाई ये मुझसे नहीं होगा, क्योंकि हम धारावाहिक बनाएं कि हर दिन कभी सरकार से, कभी दूरदर्शन से, कभी पत्रकारों से, कभी समाज से, हर जगह आप उत्तर दे रहे हैं, क्यों लड़ रहे हैं?
हाँ, खामखा का हमको हम्म।
लेकिन उसका नतीजा ये हुआ कि धीरे धीरे न सिर्फ चाणक्य धारावाहिक को देश ने स्वीकार किया, आज बत्तीस वर्ष हो गए।
हम्म।
पूरे देश में मैं जाता हूँ, आज मुझे लोग बताते हैं कि वो देश का लैंडमार्क है।
Landmark, yes.
मैं ऐसे बहुत सारे व्यक्तियों से मिला हूँ, ऐसे बहुत सारे नेताओं से मिला हूँ, भारतीय राजनीति के मूर्धन्य नेताओं से मिला हूँ, जिन्होंने मुझे कहा कि वह धारावाहिक लेके देख कर उन लोगों ने कुछ संकल्प किए और वो आज भारत की राजनीति में है। ऐसे लोगों से मिला हूँ जो राजनीतिक परिवारों से संबंध रखते हैं कि आज भी जब वो निराशा में होते हैं और अपने प्रश्नों का उत्तर ढूंढ रहे होते हैं तो वो चाणक्य देखते हैं। भारत और भारत से बाहर बसे हुए भारतीय हिंदुस्तानी, वो विश्व के किसी भी कोने में हो, और मुझे सुनकर अच्छा लगता है कि उनके परिवारों में रामायण महाभारत के साथ चाणक्य भी होता है।
Chanakya, yes. Chanakya, Chanakya was a very very instrumental in in taking decisions. Wrong क्या है, राइट क्या है, वही चाणक्य की जो क्या नीति बोलते हैं आप, उसका एक अवधारणा है
और जो राष्ट्र की अवधारणा है जिसको लेकर उसको उस पर जो सबसे बड़ा कि ये हिंदू राष्ट्रवाद की अवधारणा का सबसे बड़ा समर्थक है, और हिंदू नेशनलिज्म या नेशनलिज्म की जो हम परिभाषा देते हैं, और ये योग है कि वही नेशनलिज्म की परिभाषा भारतीय जनता पार्टी की, और भारतीय जनता पार्टी की नहीं, वो भारत की है।
भारत की है। मैं वही बोलता हूँ कि ये इसमें हिंदू कहाँ से आ गया? कोई कोई हिंदू धारणा के चाणक्य चाणक्य जिस तरह से जी रहा था, जिसने जिया, आप वो दिखा रहे हैं।
और इसलिए मुझे याद है एक क्रिटिक थे, आप भी जानते होंगे, स्वर्गीय इकबाल मसूद।
हाँ।
इकबाल मसूद साहब ने ये लिखा भी, चाणक्य एक समय भारत सरकार द्वारा बैन कर दिया गया था।
अच्छा।
चौदहवें एपिसोड के बाद हमें आदेश आ गया था, बैन कर दिया गया था। स्वर्गीय इकबाल मसूद, हम सब उनकी प्रतिभा का बहुत सम्मान करते थे, लेकिन उन्होंने ये बीड़ा उठा लिया था कि राष्ट्रवाद का पुरस्कार करने वाले इस धारावाहिक को रोकना है, और जब वो रुक गया तो उन्होंने इसका श्रेय भी लिया कि मेरे प्रयत्नों से ये धारावाहिक रुका।
हम्म। रुक गया।
पर आज जब मैं पीछे देखता हूँ तो मुझे लगता है उन्हें जो ठीक लगा उन्होंने किया, भारतीय समाज को जो ठीक लगा वो उन्होंने किया, समय को जो ठीक लगा वो समय ने किया।
हाँ सब तो अपने अपने रिएक्शंस करते हैं, कारण
और समय को अब जब मैं देखता हूँ,
फिर शुरू कैसे हो गया, फिर वो रोका तो फिर उसके बाद?
उस समय श्री मुरली मनोहर जोशी भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे।
हाँ थे।
आडवाणी जी मेरे सेट पर आए थे शूटिंग के दरमियान, तब तक टेलीकास्ट भी नहीं हुआ था फिल्म सिटी में।
फ़िल्म सिटी पे।
तो लाल कृष्ण आडवाणी जी का आना और नवभारत टाइम्स ने उनकी एक तस्वीर छाप दी और वहीं से विवाद शुरू हुआ कि एक धारावाहिक जो अभी तक आया नहीं है उसके सेट पर विपक्ष के नेता क्या कर रहे हैं, बीजेपी के नेता क्या कर रहे हैं।
इंटरव्यू कि आए हम बीजेपी के नेता क्या कर रहे हैं?
बाद में उसका जो स्वर था, उसकी जो भाषा थी, उसमें जो सूत्र थे, जो संवाद थे, उस समय देश में जिस प्रकार का आंदोलन चल रहा था, चंद्रगुप्त कश्मीर की ओर जा रहा था, उस समय कश्मीर में तिरंगा फहराने श्री मुरली मनोहर जोशी भी गए थे। तो कई चीज़ें जिसको कहते हैं योगानुयोग ऐसी हो रही थी जो सीरियल में प्रतिध्वनित इको हो रही थी, और सरकार को ऐसा लगने लगा कि इसके पीछे भाजपा के, भारतीय जनता पार्टी के और मेरे एक बहुत ही अभिन्न मित्र शेषाद्री चारी, जो उस समय मुंबई भाजपा के अधिकारी थे, वो भी मेरे साथ थे।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे बहुत सारे मित्रों में भारतीय जनता पार्टी के भी कार्यकर्ता थे, मेरे ऐसे कई मित्र हैं जो कांग्रेस के भी कार्यकर्ता थे। मुझे आज ये कहते हुए गर्व हो रहा है कि स्वर्गीय सुनील दत्त ने सार्वजनिक रूप से एक मंच से माफी मांगी थी कि कांग्रेस सरकार ने इसे रोकने की कोशिश की, जो हाँ उन्होंने, इसलिए मैं उनको याद कर रहा हूँ।
अच्छा उन्होंने हम्म।
मुझे याद है कि उस समय वो कांग्रेस के सांसद थे, बिरला मातुश्री में उन्होंने ये कहा कि मुझे अफसोस है कि हमारी सरकार ने ये किया था, आप जो कर रहे थे वो ठीक कर रहे थे।
हाँ कांग्रेस। अच्छा हम्म। कि ऐसा किया गया। हम्म।
तो ऐसा मैं कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग उसके समर्थक थे, पर ऐसा नहीं था कि कांग्रेस में सभी उसके विरोधी थे।
हाँ सभी तो नहीं हो सकते देश की बात थी आपने दिया।
कांग्रेस में भी उसके समर्थक थे जिनको ये लग रहा था कि इस धारावाहिक का जो स्वर और जो सुर है वो सही है, राष्ट्रवाद की कल्पना, जैसे उसमें एक गीत था हम करें राष्ट्र आराधना। अब इत्तेफाक से वो गीत राष्ट्र वंदना नाम की एक पुस्तक है उसमें भी था।
इत्तेफाक से ये गीत संघ की शाखाओं में गाया जाता है, संघ के वर्ग में गाया जाता है, पर मैंने कोई वो गीत इसलिए नहीं चुना था कि वो संघ की शाखा में है।
कि वो आरएसएस में गाया जाता है।
हम करें राष्ट्र आराधन तन से मन से धन से, तन मन धन जीवन से, इसमें क्या गलत है?
क्या गलत?
इसे कोई भाजपाई भी गा सकता है, कोई कांग्रेसी भी गा सकता है, कोई कम्युनिस्ट भी गा सकता है।
और भाजपा भाजपा का है तो गलत क्यों है? आप क्यों सोचते हो?
गलत क्यों है? गलत क्यों है? अगर एक वो गीत है वो अच्छा है। मुझे तो उस समय ये भी नहीं मालूम था कि इस गीत को किसने लिखा है, क्योंकि उस पुस्तक में कवि का नाम नहीं था। उस पर भी मुझे केस हुआ, उसकी भी मुझे नोटिस मिली।
नहीं, यही हमारे देश का विडंबना है देश की हमारी।
बाद में मुझे पता चला कि विश्वनाथ शुक्ल नाम के सज्जन का वो लिखा हुआ गीत था। तो बड़े संक्षेप में चाणक्य को लेकर बहुत विवाद हुए और मुझे जो आज जो कई उपलब्धियाँ हैं उनमें से बहुत सारे ऐसे प्रसंग थे।
हुआ तो।
तो एक मैगजीन ने ये भी लिखा था कि चाणक्य का प्रभाव ये था कि जो मैथमेटिशियन थे, जो गणित के विशेषज्ञ थे, उन्होंने गणित की किताबें एक और रख दी थी और विरोध के लिए उन्होंने अर्थशास्त्र और चाणक्य को पढ़ना शुरू किया था। चंद्र प्रकाश की ये सबसे बड़ी उपलब्धि है कि देश के मैथमेटिशियन मैथ्स को छोड़कर अब इतिहास पढ़ रहे हैं।
उपलब्धि है। आपका सबने विरोध किया, मुकेश खन्ना का भी एक छोटा सा विरोध था जिसको मैंने प्रकट भी किया आपके फेस के ऊपर कि सर आपने इतनी क्लिष्ट लैंग्वेज क्यों यूज की है। आपने जवाब भी दे दिया कि किसी न किसी को करना पड़ेगा। मैं उसका कारण भी बताऊं कि मेरे मेरे एक पारसी दोस्त, पारसी थे, ओल्ड मैन, और वो पारसी मेरे साथ एक बार बैठे बात करते, बोलता है सर आपका महाभारत हमको बहुत अच्छा दिखता था, हम देखते थे सर, चाणक्य हमारे ऊपर से जाता था।
हम्म, हम्म। ये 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 आ,
इसके लिए मैंने कहा कि कुछ, पर आपने कहा कि हमको करना पड़ेगा, हिंदी शब्द यूज करेंगे,
नहीं हमारे आ, आप भी जानते हैं, मेरे एक मित्र थे स्वर्गीय विनय आप्टे, जिन्होंने शिवाजी पर, छत्रपति शिवाजी पर धारावाहिक भी बनाया था।
हम्म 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 हम्म।
वो अक्सर मजाक में कार्यक्रमों में, सभा समारोह में कहते थे कि चाणक्य के हिंदी डबिंग राइट्स उपलब्ध हैं।
Hindi dubbing right,
Hindi dubbing rights उपलब्ध हैं, जो भी चाहे वो इसके हिंदी डबिंग राइट्स लेता है। परंतु मुझे उस समय लगा था आज यदि मुझे वापस चाणक्य बनाने का मौका मिले तो शायद मैं उसकी भाषा बदलूं, सिंपल आसान करूंगा।
सिंपल करेंगे ना।
उसका कारण है, मुझे ये समझ में उस समय नहीं आया था, आज ये समझ में आ रहा है, जो कि हिंदी मेरी मातृभाषा है, हिंदी मेरी शिक्षा की भाषा नहीं है, हिंदी मेरी मातृभाषा है, पर मैं भाषा के रूप से समृद्ध था।
हाँ।
उतने समृद्ध सभी न हो, ये मेरी अपेक्षा।
एग्जैक्टली, आप जनमानस तक पहुंचना, कोई भी चीज बनाओ पब्लिक नहीं देखे, एक पेंटिंग बनाओ वर्ल्ड क्लास, पब्लिक नहीं देखे, वेस्टेज है।
और इसीलिए पृथ्वीराज में जहाँ पर आप आने वाले हैं, पृथ्वीराज में मैंने पर्शियन शब्दों का भी इस्तेमाल किया, उर्दू शब्दों का भी इस्तेमाल किया और उसका ज़बरदस्त विरोध हुआ।
हाँ। पृथ्वीराज पे आओ,
न सिर्फ़ विरोध कि ये मैंने क्यों किया।
क्यों किया आपने विरोध? क्यों सर, गलत भी करो तो भी विरोध है, सही करो तो भी विरोध है।
आ, तो मैं मैंने उसका उदाहरण भी दिया कि भाई हिंदी भी चाणक्य के युग की या मौर्य काल की भाषा नहीं है।
नहीं है, यस,
तो फिर मुझे संस्कृत या पाली या मागधी या अर्धमागधी में बनानी पड़ती। उसी प्रकार से पृथ्वीराज के काल की भी भाषा हिंदी नहीं है।
नहीं है। मैं आ, समझता हूं कि हमारे पास अभी कहने सुनने की बहुत सी बातें हैं और ये हमारे बीच में जो वार्तालाप चलेगी लंबी चलने वाली है, इसलिए मैं इस एपिसोड को, हमारी इस वार्तालाप को यहाँ थोड़ा विराम देना चाहता हूँ, कॉमा लगाना चाहता हूँ, क्योंकि आगे बहुत सी बातें कहनी है हमें, बहुत सी बातें आपने सुननी है, तो इसके आगे की बातें हम आपको अगले एपिसोड में सुनाएंगे। अगले एपिसोड में बनाइए, इंतजार कीजिए।